नमस्कार। क्या इंसान अपने नसीब को बदल सकता है? कहा तो ये जाता है कि भाग्य में जो लिखा होता है वो होकर रहता है, लेकिन हम मथुरा में रहते हैं, भगवान कृष्ण की नगरी है और भगवान कृष्ण ने कर्म का सिद्धांत दिया है। उनका कहना है कि जो कर्म हम करेंगे उसके अनुसार हमें फल मिलेगा और इसको हम ज़्यादातर फॉलो भी करते हैं। हम कहते हैं हम अपना नसीब खुद लिख सकते हैं। लेकिन ग्रीक ड्रामा में, ग्रीक ट्रेजेडी में खासकर जो दिखाया गया है कि मनुष्य अपने भाग्य को नहीं बदल सकता, वहाँ डेस्टिनी is character, यानी जो आपका भाग्य है वही आपका चरित्र है। जबकि जो कर्म का सिद्धांत है उसके अनुसार आपका चरित्र आपका भाग्य निर्धारित करता है। तो Oedipus Rex Sophocles का लिखा हुआ एक ऐसा नाटक है जहाँ आप देखेंगे कि लाख कोशिशें करने के बाद भी Oedipus Rex अपना नसीब नहीं बदल पाता, अपना भाग्य नहीं बदल पाता। जो उसके बारे में भविष्यवाणी की गई थी वो होकर रहती है। एरिस्टोटल का कहना है कि ये दुनिया का सबसे अच्छा ड्रामा है Oedipus Rex, और जो वर्ल्ड लिटरेचर है उसका आकलन करते वक्त, उसका असेसमेंट करते वक्त क्रिटिक्स ने अपने अपने हिसाब से ओपिनियंस दी हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग एरिस्टोटल से सहमत हैं कि Oedipus Rex दुनिया की सबसे भयावह ट्रेजेडी है। ये बात तो आपको भी माननी पड़ेगी जब आप इस ड्रामा को पढ़ेंगे। सोफोक्लीज ने लगभग 120 ड्रामा लिखे थे, जिनमें से केवल सेवन ड्रामाज हैं जो अवेलेबल हैं करंट। उनमें से सबसे अच्छा Oedipus Rex है। ये ड्रामा क्योंकि ग्रीक लैंग्वेज में लिखा गया है, यूनानी भाषा में लिखा गया है, तो इंग्लिश में इसके अलग अलग ट्रांसलेशंस मिलते हैं। बहुत सारे लोगों ने इसको ट्रांसलेट किया है। तो हम जो टेक्स्ट फॉलो करेंगे वो देखिए, मैं आपको बताती हूँ कि आप कहाँ से ले सकते हैं। ये देखिए, आप अपना लैपटॉप खोलें या अपना मोबाइल खोलें और जब गूगल पर जाएंगे, ये मैंने गूगल क्लिक किया और यहाँ हम टाइप करेंगे गूगल पर। मैंने तो क्योंकि पहले भी सर्च किया था तो मेरे यहाँ सर्च हिस्ट्री में दिखा रहा है Oedipus Rex full text by Ian Johnston. तो यही आप टाइप करें, पूरा टेक्स्ट आपके सामने निकल के आ जाएगा। अब मैं इसको क्लिक करती हूँ, ये हम गए, देखिए इंग्लिश टेक्स्ट यहाँ लिख कर आ रहा है, Sophocles Oedipus King English text Ian Johnston text करके आ रहा है। इसको हम क्लिक करते हैं, अब देखिए ये खुल गया, Oedipus the King Sophocles. अब यहाँ पर जो ट्रांसलेटर्स नोट है उसमें ये साफ लिखा हुआ है कि students, teachers, performing artist and members of the general public may download and distribute this text without permission and without charge. तो जो स्टूडेंट्स हैं, टीचर्स हैं, परफॉर्मिंग आर्टिस्ट हैं वो और जनरल पब्लिक है, वो लोग बिना किसी चार्ज के, बिना किसी परमिशन के इस टेक्स्ट को डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो आप स्टूडेंट्स हैं, मैं टीचर हूँ, वैसे मैं हमेशा अपने आप को स्टूडेंट ही समझती हूँ क्योंकि मैं सारा दिन पढ़ती ही रहती हूँ। तो हम सभी स्टूडेंट्स हैं, तो इन्होंने कृपा की है हम स्टूडेंट्स पर कि हमसे हमें ये फ्री में देंगे और हम ये फ्री ट्रांसलेशन इसको हम यूज़ करेंगे। तो आप लोग, वैसे तो मैं आपको दिखाऊँगी यहाँ अपने वीडियो में, और आप चाहें तो अलग से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, इसको प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं अपने लिए, ठीक है। इसके अलावा जो बाकी टेक्स्ट मैंने पढ़ाए हैं वो भी आपको इसी तरीके से गूगल पर मिल जाएँगे, सबके टेक्स्ट अवेलेबल हैं गूगल पर, फ्री टेक्स्ट हैं। चलिए अब इसका हम बैकग्राउंड नोट देखते हैं। Sophocles, ये उसकी डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ डेथ आप याद रखिएगा, पूछी जाती है एग्जाम में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में। 495 बीसी से 405 बीसी, तो बीसी में डेट्स उल्टी चलती है ना, अगर एडी होता, बिफोर क्राइस्ट जो डेट्स होती हैं वो उल्टी चलती हैं, अगर एडी में होता तो ये 405 में पैदा होता और चार सौ पचानवे में डेथ होती, लेकिन बीसी में चार सौ पचानवे में पैदा हुआ और 405 में डेथ हुई। Was a famous and successful Athenian writer of tragedies in his own lifetime. तो एथेंस का एक सक्सेसफुल राइटर था, ट्रेजेडीज उसने लिखी हैं, त्रासदियां लिखी हैं। ऑफ his 120 pledge, ये मैंने आपको अभी शुरू में बताया था कि 120 उसने ड्रामा लिखे, ओनली 7 हैव सर्वाइव, तो केवल 7 ड्रामा हैं जो हमारे पास उपलब्ध हैं। Oedipus the king, also called Oedipus Tyrannus और Oedipus Rex, ये तीनों नाम इसको दिए जाते हैं। मैंने जब समरी अपलोड की थी तब भी आपको बताए थे कि ये तीनों नामों से इसको जाना जाता है। रिटन अराउंड 420 बीसी, तो लगभग 420 बीसी में ये लिखा गया था। Has long been regarded not only as his finest play, इस ड्रामा को न केवल उसका सबसे अच्छा नाटक कहा जाता है, but also as the purest and most powerful expression of Greek tragic drama, बल्कि प्योरेस्ट माने शुद्धतम और मोस्ट पावरफुल सबसे ज्यादा सशक्त, एक्सप्रेशन माने अभिव्यक्ति ऑफ ग्रीक ट्रेजिक ड्रामा, जो यूनानी त्रासदी नाटक हैं उनका सबसे अच्छा एक्सप्रेशन Oedipus Rex को कहा जाता है। इडिपस के बारे में ये कहा गया, देखिए Oedipus a stranger to Thebes, Oedipus एक अजनबी है थीब्स के लिए। थीब्स एक राज्य है प्राचीन यूनान में, सिटी स्टेट्स होते थे, तो उन, आ, ये एक सिटी स्टेट था Thebes. Became king of the city, वो उस शहर का राजा बन गया after the murder of king Laius, राजा लियास की हत्या के बाद। About 15 और 16 years before the start of the play, तो नाटक जहाँ से शुरू होगा, जब आप इसको पढ़ना शुरू करेंगे तो उससे 15-16 साल पहले राजा लियास की मृत्यु हो, हो चुकी थी और इडिपस थीब्स का राजा बन चुका था। He was offered the throne, उसको राजगद्दी ऑफर की गई, उपहार में दी गई, because he was successful, क्योंकि वो सफल हुआ था इन सेविंग द सिटी, शहर को बचाने में, फ्रॉम द स्फिंक्स, स्फिंक्स से स्फिंक्स की एक कहानी आएगी। एन इवेंट रेफर टू, ये एक ऐसी घटना है जिसके बारे में रेफर किया गया है, जिसका रेफरेंस दिया गया है रिपीटेडली, बार बार, in the text of the play. जब इस नाटक को आप पढ़ेंगे तो उसके टेक्स्ट में बार बार इसकी कहानी आएगी। He married Laius widow Jocasta, तो लियास का मर्डर हो चुका था, उसकी विधवा थी जोकास्टा, उससे शादी कर लेता है Oedipus Rex, and had four children with her, और चार बच्चे पैदा होते हैं उसके, टू सन्स, दो बेटे, इटियोक्लीज, ये आप इनके नाम याद कर लीजिए, हालाँकि ये दोनों बेटे टेक्स्ट में नहीं आते कहीं, लेकिन नाम फिर भी याद कर लीजिएगा आप, Eteocles and Polynices, and two daughters, और दो बेटियाँ पैदा होती हैं, एंटीगनी एंड स्मीन। तो इनके ऊपर भी ड्रामा है, एंटीगनी भी मैं पढ़ाऊँगी जल्दी। तो ये चार बच्चे एडिपस के पैदा होते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, ड्रामेटिस पर्सोना देखते हैं, यानी कौन-कौन पात्र हैं इस ड्रामा में, उनके नाम देखते हैं। तो सबसे पहले तो इडिपस है, the king of Thebes, Thebes का राजा। फिर priest, the high priest of Thebes, Thebes के आ, सबसे ऊँचे जो पुजारी हैं। फिर क्रियोन है, Oedipus brother in law, Oedipus का साला है ये, यानी उसकी पत्नी का भाई, जोकास्टा का भाई। फिर chorus of Theban elders, chorus है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर होता है। कैरेक्टर क्या है, समूह होता है लोगों का, जो कि बीच बीच में गीत गाते हैं और आपको बैकग्राउंड समझाते हैं। जो चीजें स्टेज पर नहीं दिखाई जा सकती उनको कोरस एक्सप्लेन करता है। तो कोरस ऑफ थीबन एल्डर्स, यानी थीब्स के जो बुजुर्ग लोग हैं, एल्डर्स हैं, उनका समूह है। फिर टीयरसियास है, एन ओल्ड ब्लाइंड प्रॉफिट, एक बूढ़ा अंधा प्रॉफिट है जो भविष्यवाणी करता है, जिसको भूत भविष्य वर्तमान तीनों की जानकारी है। फिर बॉय, एक लड़का है, अटेंडेंट ऑन टीयरसियास, क्योंकि टीयरसियास अंधा है तो उसको कहीं भी जाना होता है तो ये जो बच्चा है, लड़का है, उसके साथ जाता है। फिर जोकास्टा है, wife of Oedipus, sister of Creon, तो ये एडिपस की पत्नी है जोकास्टा और क्रियोन की बहन है। मैसेंजर दूत है, एन ओल्ड मैन, एक बूढ़ा आदमी। सर्वेंट एन ओल्ड शेफर्ड, एक बूढ़ा चरवाहा है सर्वेंट। सेकंड मैसेंजर, दूसरा एक मैसेंजर है, a servant of Oedipus, Oedipus का एक सेवक है। फिर एंटीगनी है, daughter of Oedipus and Jocasta, a child, तो ये बेटी है, पहले ही आप इससे परिचित हैं, एक बच्ची ही दिखाई गई है इसमें। Smeen, daughter of Oedipus and Jocasta, इससे भी आप परिचित हैं, ये भी बच्ची है। Servants and attendants on Oedipus and Jocasta, इसके अलावा जो और पात्र हैं वो सेवक हैं, अटेंडेंट माने भी सेवक होता है, एडिपस और जोकास्टा के सेवक हैं। तो मैंने आपको बताया था कि जो दो बेटे हैं इनके, वो यहाँ पर कैरेक्टर्स नहीं हैं इस ड्रामा में, लेकिन फिर भी नाम याद कर लीजिएगा।
The action takes place in Thebes. तो ये जो नाटक है इसका एक्शन थीब्स में है, in front of the royal palace, शाही महल के सामने। The main doors are directly facing the audience. तो शाही महल के जो मुख्य दरवाजे हैं वो ठीक ऑडियंस के सामने हैं। There are altars, यानी वेदियां हैं, देवताओं के लिए वेदियां होती हैं। बिसाइड the doors, दरवाजों के पास में ही। अ क्राउड ऑफ सिटीजन्स, एक भीड़ है नागरिकों की। Carrying laurel branches garlanded with wool and led by the priest has gathered in front of the altars. तो उनके हाथ में जो पेड़ की शाखाएं हैं और हार हैं वो लगे हुए हैं, देवता को अर्पित करने आए हैं, फरियाद करने आए हैं, और साथ में उनके प्रीस्ट हैं। लेड बाय प्रीस्ट यानी उनका जो नेतृत्व कर रहे हैं, उनको जो लीड कर रहे हैं वो प्रीस्ट हैं। हैज गैदर्ड, ये सब इकट्ठा हुए हैं, in front of the altars, वेदियों के सामने, विद सम पीपल सिटिंग, यानी कुछ लोग बैठे हुए हैं, ऑन the altar steps, वेदी की सीढ़ियों पर। Oedipus enters through the palace doors, और इडिपस प्रवेश करता है पैलेस के दरवाजे से। तो अब ड्रामा शुरू हो रहा है। देखिए इडिपस जब प्रवेश करता है तो क्या कहता है। टेक्स्ट को थोड़ा मैग्नीफाई करके देखें। ये Prologue है, यहाँ पर इन्होंने टाइटल डाला, डाल नहीं रखा है, लेकिन दूसरा जो टेक्स्ट था, पहले मैंने दूसरा टेक्स्ट खोला था, वहाँ पर इन्होंने Prologue डाला हुआ था। दो तीन जगह दे रखा है ये गूगल पे टेक्स्ट, तो अगर नहीं भी लिखा है तो आप जान लीजिए, मैं बता रही हूँ आपको। ये Prologue है, लाइन नंबर वन से लेकर वन फिफ्टी तक। अच्छा, इंग्लिश की जो लाइंस हैं और ग्रीक लैंग्वेज की जो लाइंस हैं वो डिफरेंट हैं। यहाँ जैसे आ, आपको मैं बाद में दिखाऊंगी कि जो टेन लिखा हुआ है ओपन में, देखिए शायद हाँ अब आपको दिख रहा होगा कि ये जो टेन ब्रैकेट के बाहर लिखा हुआ है ये इंग्लिश ट्रांसलेशन की लाइंस हैं, और जो ब्रैकेट के अंदर लिखा हुआ है वो ग्रीक ट्रांसलेशन की लाइंस हैं। तो यहाँ तो दोनों लाइंस बराबर पर हैं, जहाँ इंग्लिश की टेन है वहीं ग्रीक लैंग्वेज की टेन है, लेकिन आगे आके इनमें कुछ डिफरेंस आ जाता है। तो कोई बात नहीं, हम इसको फॉलो करेंगे। चलिए देखते हैं इडिपस कह क्या रहा है। जब ये जो प्रजा है इडिपस की, उसके महल के सामने इकट्ठा हो रही है, इडिपस कहता है, my children, latest generation born from Cadmus, why are you sitting here with reed sticks in supplication to me while the city fills with incense, chants and cries of pain. तो यहाँ पर आके फुल स्टॉप क्या क्वेश्चन मार्क लगता है और सेंटेंस खत्म होता है। तो अब देखिए My children कह के संबोधित कर रहा है वो अपनी प्रजा को। तो मेरे बच्चों, लेटेस्ट जनरेशन यानी जो आधुनिक पीढ़ी है, बॉर्न फ्रॉम कैडमस, तो कैडमस ने ये शहर बसाया था, थीब्स जो शहर है वो कैडमस ने बसाया था। तो कैडमस, अ, जो हमारे पूर्वज हैं उनसे आप लोग पैदा हुए हो, अ, क्योंकि इडिपस तो बाहर से आया है, अ, तो वो उनको इस तरीके से संबोधित कर रहा है, बॉर्न फ्रॉम कैडमस, आप लोग कैडमस की औलादें हो, उनकी, अ, पीढ़ियां हो। वाई आर यू सिटिंग, क्यों बैठे हो आप, हियर यहाँ पर, विद रीद स्टिक्स, स्टिक्स माने उनके हाथ में लकड़ियां हैं, लाठियां हैं, और रीद उन पर हार लटके हुए हैं, जैसा कि अभी पहले बताया भी गया था। इन सप्लीकेशन माने फरियाद करते हुए, सप्लीकेशन फरियाद करना, प्रार्थना करना, टू मी मुझसे, वाइल the city जबकि ये सारा शहर, फिल्स भरा हुआ है, विद इंसेंस, इंसेंस होती है खुशबू, अगरबत्ती जलाते हैं, धूप बत्ती जलाते हैं, अ, सामग्री जलाते हैं, तो खुशबू जो फैलती है वो इंसेंस होती है। तो सारा शहर खुशबू से भरा हुआ है। चांट्स, चांट्स मंत्रों का जाप होता है, जहाँ कहीं भी पूजा होती है अलग-अलग तरीके के अपनी अपनी भाषाओं में मंत्र होते हैं, तो, अ, मंत्रों के जाप से भरा हुआ है। एंड क्राइज ऑफ पेन, और साथ में चीखें हैं, ऑफ पेन दर्द की, सारा शहर दर्द से चिल्ला रहा है और इन सारी चीजों से पूरा शहर भरा हुआ है, और तुम लोग यहाँ पर क्यों बैठे हुए हो। चिल्ड्रन बच्चों, it would not be appropriate for me, appropriate माने उचित, it would not be ये नहीं होगा उचित, फॉर मी मेरे लिए, टू लर्न माने जानकारी हासिल करना, ऑफ this इस चीज की, फ्रॉम एनी अदर सोर्स किसी और स्रोत से, यानी तुम्हारी जो पीड़ा है, तुम्हारा जो दर्द है, उसकी जानकारी मुझे कहीं और से मिले तो ये मेरे लिए उचित नहीं होगा। So I have come in person, इसलिए मैं खुद ही आया हूं, बजाय किसी दूत को भेजने के कि वो आप लोगों से पूछे कि भाई क्या माजरा है, मैं खुद, अ, चलकर आया हूं। आई मैं, Oedipus, whose fame all men acknowledge, who fame यानी जिसकी ख्याति, ऑल मैन सभी लोग, एक्नॉलेज माने स्वीकार करते हैं, यानी मेरा नाम दूर दूर तक फैला हुआ है, सभी लोग मुझे जानते हैं। तो देखिए, अ, वो किस तरीके से अपने बारे में बोलता है जब आप कैरेक्टर स्केच, हालांकि मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है एडिपस का, अ, लेकिन फिर भी अब आप, अ, एक एक शब्द पढ़ ही रहे हैं तो जानकारी रखिए कि वो थोड़ा सा एरोगेंट है, अपने बारे में किस तरीके से बोल रहा है कि देखो मैं, मुझे सारी दुनिया जानती है, मेरी ख्याति पूरे विश्व में फैली हुई है, सभी लोग मेरे बारे में, अ, स्वीकार करते हैं, एक्नॉलेज करते हैं, मुझे पहचानते हैं। बट you there, लेकिन तुम वो वहां पर ओल्ड मैन, हे बुजुर्ग व्यक्ति, टेल मी, तुम मुझे बताओ, you seem to be the one, you seem तुम लगते हो, टू बी the one ऐसे एक व्यक्ति, हु ऑट टू स्पीक जिसको कि बोलना चाहिए, for those assembled here, for यानी उनके लिए, दोज उन सब के लिए, असेंबल्ड here जो यहां पर इकट्ठा हुए हैं। आगे बढ़ाएं टेक्स्ट को।
What feeling brings you to me, यानी वो कौन सी फीलिंग है, कौन सी भावना है, ब्रिंग्स जो ले आई है, यू तुम लोगों को, टू मी मेरे पास, क्या चीज है, क्या भावना है जो तुमको मेरे पास लाई है। फियर और डिजायर, डर या फिर कोई इच्छा। You can be confident that I will help, तुम इस बात का भरोसा रख सकते हो कि मैं मदद करूँगा। I shall assist you, मैं तुम्हारी मदद करूँगा, विलिंगली अपनी इच्छा से, अपनी खुशी से, इन एवरी वे हर तरीके से। I would be a hard hearted man indeed if I did not pity suppliants like these. I would be यानी मुझे जाना जाए, मैं बन जाऊँगा या माना जाऊँगा, अ हार्ड हार्टेड मैन एक पत्थर दिल आदमी, कठोर दिल आदमी, इंडीड वास्तव में, इफ अगर, I did not पिटी मैं दया ना करूँ, सप्लायंट्स फरियादियों पर, लाइक these इनके जैसे, ये जो फरियादी हैं, ऐसे फरियादियों पर अगर मैं रहम ना करूँ तो मुझे पत्थर दिल, संग दिल इंसान माना जाए। तो प्रीस्ट का जवाब सुनिए। <coughs> Priest, Oedipus, ruler of my native land, you see how people here of every age are crouching down around your altars, some fledglings barely strong enough to fly. काफी लंबा सेंटेंस है पूरा, तो मुझे लगता है बहुत नीचे जाके फुल स्टॉप लगेगा, तो हम थोड़ा थोड़ा ही करते हैं। तो वो कहता है Oedipus ruler of my native land, Oedipus तुम जो कि राजा हो मेरे नेटिव लैंड के, मेरे वतन के, मेरे देश के, मेरे सिटी स्टेट के, you see तुम देख रहे हो, how people here कि कैसे यहाँ पर लोग हैं, ऑफ एवरी एज हर उम्र के, आर क्राउचिंग डाउन माने झुके हुए हैं, अराउंड your alters तुम्हारी वेदियों के चारों ओर, सम फ्लैजलिंग्स, फ्लैजलिंग्स होते हैं जिनके पंख अभी अभी निकले हों, तो यानी कि बच्चे हुए, बेयरली मुश्किल से ही, स्ट्रॉन्ग एनफ उनमें इतनी ताकत है, टू फ्लाई कि उड़ सकें। तो जो नन्हे बच्चे होते हैं चिड़ियों के वो फ्लैजलिंग्स कहलाते हैं और उनके पंख इतने मजबूत नहीं होते कि वो उड़ सकें। तो यहाँ इंसानों के बच्चों के लिए ही आया है कि कुछ तो बच्चे इतने छोटे हैं कि चल फिर भी नहीं सकते। And others bent by age, और कुछ लोग ऐसे हैं जो बेंट माने झुक गए हैं, बाय एज उम्र के मारे। जब बहुत बुढ़ापा आ जाता है तो लोगों की कमर झुक जाती है, तो कुछ इतने बूढ़े लोग हैं और कुछ इतने छोटे बच्चे हैं। विद प्रीस्ट एज वेल, साथ में उनके पुजारी भी हैं। For I am priest of Zeus, क्योंकि मैं, अ, प्रीस्ट का, मैं प्रीस्ट हूँ जियूस का, तो जियूस सबसे बड़ा देवता है और उसका पुजारी सबसे बड़ा पुजारी है, तो मैं मुख्य पुजारी हूँ, जियूस का पुजारी हूँ।
एंड these ones here, और ये लोग यहाँ पर the pick of all our youth, the pick of all यानी हमारे जितने भी युवा लोग हैं उनमें से भी चुने हुए लोग हैं, यानी हर उम्र के, छोटे बच्चे जो कि चल फिर भी नहीं सकते, उधर बूढ़े लोग जिनकी कमर झुकी हुई है वो भी नहीं चल फिर सकते, मैं हूँ, पुजारी और भी हैं और युवक लोग हैं, तो सभी लोग तुम्हारे पास आए हैं। The other groups, दूसरे समूह, सिट इन द मार्केट, बैठे हुए हैं बाजार में, मार्केट प्लेस में, विद सप्लायंट ब्रांचेस, यानी फरियाद की ये शाखाएँ लिए हुए। तो ये, अ, हाथ में, अ, जो शाखाएँ लिए हुए होते थे, पेड़ की शाखाएँ, और उन पर हार लटके हुए, तो ये सिंबल होता था कि ये फरियादी हैं। तो फरियाद की शाखाएँ लिए हुए वो बैठे हैं। और else in front of Pallas two shrines, या फिर पैलास की जो दो श्राइन हैं, जो दो श्राइन माने मंदिर होते हैं, वही पूजा स्थल होते हैं, देवालय होते हैं, तो उनके सामने बैठे हुए हैं। और ये पैलास क्या है, ये गॉडेस जो एथेना है, यूनान की, बहुत अभी ऊपर जियूस का नाम आया था, वो सुप्रीम गॉड है इनका, मुख्य देवता है। और पैलास ये ज्ञान की देवी है एथेना, उसको टाइटल दिया गया। ये सब नोट करते जाइएगा, एक नोटबुक जरूर साथ में रखिए जब आप, अ, मेरा ये वीडियो देख रहे हैं। और बीच में जितने भी ये रेफरेंसेस आ रहे हैं, अ, वहाँ पॉज कर लीजिए वीडियो थोड़ी देर के लिए और ये रेफरेंसेस ज़रूर लिखते जाइएगा, क्योंकि जब एक्सप्लेनेशन लिख के, लिखने को आता है, अ, तब आपको ये रेफरेंस नीचे क्रिटिकल नोट्स में बताने होते हैं। तो, अ, पैलास टू श्राइन्स, तो, अ, देवी एथेना की जो दो मंदिर हैं उनके सामने बैठे हुए हैं। और where Ismenus, uh, prophecies with fire, तो अगेन देखिए रेफरेंस है, ये इस्मिनस नदी है, अ, रिवर इस्मिनस, और वहाँ पर अपोलो की एक श्राइन है, अपोलो का एक मंदिर है, वहाँ पर वेदी जलती रहती है और वहाँ की जो, अ, वो आग है या जो राख है उसमें डिवाइन पावर्स होती हैं, अ, जो कि प्रोफेसी करती हैं, भविष्यवाणी करती हैं। तो, अ, इस्मिनस नदी का नाम है, ये याद रखिएगा। और वहाँ इस्मिनस, अ, नदी के, अ, किनारे, अ, एक, अ, श्राइन है अपोलो का, और वहाँ पर जो जलने वाली आग है वो, अ, मतलब भविष्यवाणी वहाँ पर की जाती है उस आग से, उस आग को की स्टडी करके कि आग, देखिए हमारे यहाँ भी बहुत सारे आपने देखे होंगे जो ओझा होते हैं, अ, वो कहते हैं आग लाल रंग की जल रही है तो ये होगा, आग पीले रंग की जल रही है तो ये होगा, नीले रंग की जल रही है तो ये होगा। अलग-अलग जो फ्लेम्स होती हैं उनका कलर अलग-अलग होता है। तो, अ, वहाँ पर जो, अ, इस्मिनस नदी के किनारे अपोलो की जो श्राइन है वहाँ पर आग की ये कलर को देखकर, अ, भविष्यवाणी की जाती है। तो ये याद रखिएगा। फिर आगे बढ़ते हैं। फॉर Our city, क्योंकि हमारा शहर as you yourself can see, जैसा कि तुम खुद देख सकते हो, is badly shaken, बुरी तरह हिला हुआ है। She can not raise her head, वो अपना सिर नहीं उठा सकता, यानी शहर के लिए ही आया होगा, स्टेट के लिए। शी अपना सिर नहीं उठा पा रहा है, पा रही है, या हमारी जो जन्मभूमि है, अबव the depth, depth जो गहराई है, उस गहराई के ऊपर, of so much surging death, इतनी ऊंची उठती हुई मौत से, यानी चारों तरफ से मौत ने घेरा हुआ है, मौत उफान मार रही है, और उस मौत के ऊपर, उस मौत की गहराइयों के ऊपर हमारा शहर अपना सिर नहीं उठा पा रहा है। Disease infects fruit blossoms, disease बीमारी, इन्फेक्ट्स माने संक्रमित कर देती है, फ्रूट ब्लॉसम्स यानी फलों की जो फूल हैं, कलियां हैं, पहले कोई भी पेड़ होता है, पहले उस पर बड्स बनती हैं, फिर फूल बनते हैं, फिर फल बनता है। तो जो ब्लॉसम्स हैं, जो कलियां हैं, जो फूल हैं, वही इन्फेक्ट हो जाएंगे तो फल तो लगेगा ही नहीं। तो बीमारी ऐसी फैल रही है जो कि फलों के फूलों को ही इन्फेक्ट कर दे रही है, संक्रमित कर दे रही है इन आर लैंड, हमारी धरती पर। Disease infects our herds of grazing cattle, और बीमारी ने इन्फेक्ट कर दिया है आर हर्ड्स, हर्ड होते हैं जानवरों के जो झुंड हैं, तो जानवरों के झुंड हैं, ऑफ ग्रेजिंग माने चरवा, चरने वाले, कैटल माने जानवर, तो हमारे जानवरों के जो झुंड हैं उनमें भी बीमारी फैली हुई है, वो भी इन्फेक्ट हो रहे हैं। Disease makes women in labour lose their children, और जो महिलाएं हैं, इन लेबर का मतलब जिनको प्रसव पीड़ा हो रही है, जिनके बच्चे पैदा होने वाले हैं, उनको भी ये बीमारी क्या कर दे रही है, लूज माने वो खो दे रही हैं their children, अपने बच्चे। तो उनके बच्चे पैदा होने में ही मर जा रहे हैं, पेट में मर जा रहे हैं, पैदा होते वक्त मर जा रहे हैं, या फिर पेट से बाहर निकल के मर जा रहे हैं। तो खेतों में फसल नहीं हो रही है, जानवरों में भी बीमारी है, वो भी मर रहे हैं, और महिलाओं के बच्चे मर रहे हैं। एंड डेडली पेस्टिलेंस, और बड़ी भयानक घातक बीमारी, महामारी, that fiery god swoops down to blast the city, that जो कि फायरी गॉड यानी गुस्से में ईश्वर ने, देवताओं ने, स्वूप्स डाउन यानी नीचे उड़ेल दी है, फेंक दी है, टू ब्लास्ट the city, शहर को बर्बाद करने के लिए, एम्प्टीइंग माने खाली कर रही है वो बीमारी, the house घर को, ऑफ कैडमस। ये कैडमस नाम कई बार आएगा, ऊपर भी आया था, सबसे पहली लाइन में भी आया था, तब मैंने आपको बताया था कि कैडमस ने ये थीब्स शहर बसाया था। तो इनका नाम आप याद रखिएगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में भी पूछा जा सकता है। तो the house of Cadmus यानी कैडमस के घर को खाली कर रही है, मतलब कि थीब्स शहर को खाली कर रही है ये बीमारी। एंड फिल्स ब्लैक हेड्स, और थीब्स शहर को खाली करके भर किसको रही है, फिल्स भर रही है ब्लैक हेड्स, जो काला अंधेरा, हेड्स, हेड्स यानी अंडरग्राउंड जो शहर है, विद ग्रोन्स एंड हाउस, चीखों से, फरियादों से, आहों से भर रही है हेड्स को। तो अंडरग्राउंड यानी जहां पर मरने के बाद आत्माएं जाती हैं, हेड्स में जाती हैं, तो वो जो जगह है हेड्स की उसको भर रही हैं और थीब्स शहर को खाली कर रही हैं। ये जो हेड्स है ये जियोस का भाई है और ये अंडरवर्ल्ड का राजा भी है। तो जो हेड्स का महल है या जो हेड्स का घर है उसको भर रही हैं। These children and myself now sit here by your home. तो ये जो बच्चे हैं, these children, ये जो तुम्हारी प्रजा है, ये बच्चे, एंड my self और मैं खुद, now sit अब बैठे हुए हैं, हियर यहाँ पर, बाय your home तुम्हारे घर पर। Not because we think you are equal to the gods, not because इसलिए नहीं क्योंकि हम सोचते हैं कि तुम देवताओं के बराबर हो, इसलिए नहीं, नो बिल्कुल नहीं। वी जज you the first of man in what happens in this life. हम तो वी जज यू माने हम तुमको मानते हैं, the first of man पहला मनुष्य, इन what happens जो कुछ भी होता है, इन this life इस जीवन में, तो हम तुमको इंसानों में पहला मानते हैं, यानी अग्रगामी मानते हैं, अपना अग्रदूत मानते हैं। तो इसलिए हम तुम्हारे पास आए हैं, इसलिए नहीं कि हम तुम्हें देवताओं के बराबर मानते हैं, तुम्हें इंसानों में सबसे बड़ा मानते हैं। And in our interactions with the gods, और इंटरेक्शन जो हमारा होता है, जो हमारी बातचीत होती है विद the gods देवताओं के साथ, तो वो तुम ही कर पाते हो, तुम हमारे अग्रेता हो, हमसे आगे चलने वाला अग्रदूत हो हमारे, तो देवताओं से जो भी बातचीत करनी होती है वो तुम ही कर पाते हो, इसलिए हम तुम्हारे पास आए हैं। For you came here, for क्योंकि you came here तुम यहाँ आए थे, टू आर कैडमियन सिटी हमारे कैडमियन शहर में। फिर से देखिए कैडमस का नाम आया, तो हमारे कैडमस के शहर में तुम आए थे, एंड फ्रीड अस और तुमने हमें आजाद किया था, फ्रॉम the tribute उस ट्रिब्यूट से, यानी ट्रिब्यूट क्या होता है, किसी को चढ़ावा चढ़ाना, तो वो उस चढ़ावे से, we were paying जो हमें चढ़ाना पड़ रहा था, चुकाना पड़ रहा था, टू that cruel singer उस निर्दयी सिंगर को। तो यहाँ जो जिक्र है अभी आगे आएगा वैसे नाम, स्फिंक्स का जिक्र है, वो एक गीत गाती थी और वो जो गीत था वो एक पहेली थी और कहती थी कि इस पहेली का अर्थ बताओ, लोग नहीं बता पाते थे और वो उनको खा जाती थी स्फिंक्स। तो उसकी जो पहेली थी वो इडिपस ने ही सॉल्व की थी। अच्छा, इस स्फिंक्स ये क्योंकि शहर के बाहर ही बैठी हुई थी, तो लोग ना शहर में आते थे ना शहर से जाते थे, क्योंकि आने जाने वाले लोगों को वो ये पहेली पूछती थी। आने वाला व्यक्ति भी पहेली को हल करे, नहीं कर पाता तो खा जाती थी। शहर से बाहर जाने वाला व्यक्ति भी पहेली को हल करे, नहीं कर पाता था तो वो खा जाती थी। तो उससे तुमने हमें आजाद कराया।
एंड येट you knew, और फिर भी तुम जानते हो, no more than we did, यानी जितना हम जानते हैं उससे ज्यादा तुम नहीं जानते हो। And had not been taught, और तुमको सिखाया भी नहीं गया था। अच्छा, वो जो, अ, अ, इसकी, अ, स्फिंक्स की बॉडी थी, जो बनावट थी वो किस तरीके की थी कि एक, अ, शेर का, अ, उसका शरीर था और सिर और जो धड़ था वो, अ, एक औरत का था और उसके विंग्स थे। ये, अ, चीजें याद रखिएगा। और पहेली जो वो पूछती थी, पहेली क्या थी कि, अ, उसकी पहेली ये थी, what walks on four legs in the morning, on two legs at noon and three legs in the evening. यानी वो कौन सी चीज है जो कि सुबह को चार पैरों पे चलती है, दोपहर में दो पैरों पे चलती है और शाम को तीन पैरों पे चलती है। ये उसकी पहेली हुआ करती थी। तो Oedipus Rex ने जवाब दिया कि वो मनुष्य है, जब वो पैदा होता है तो घुटनों के बल चलता है तो चार पैर होते हैं उसके, फिर जब वो बड़ा हो जाता है तो दो पैरों पे चलता है, फिर जब वो बूढ़ा हो जाता है तो दो पैर प्लस एक लाठी, तो तीन पैरों पे चलता है। तो ये उसकी पहेली थी जिसका जवाब Oedipus Rex ने दिया था। और उसके बाद, अ, जब, अ, Oedipus Rex ने जवाब दे दिया तो स्फिंक्स ने सुसाइड कमिट कर ली थी और, अ, ये जो थीब्स शहर था वो आजाद हो गया। चलिए आगे देखते हैं। In their stories the people testify how with God's help you gave us back our lives. In their stories, अपनी कहानियों में, the people testify, लोग इस बात को साबित करते हैं, प्रमाणित करते हैं, हाउ कैसे, विद गॉड्स हेल्प, ईश्वर की सहायता से, देवताओं की सहायता से, you gave us back, तुमने हमको वापस दिया, आवर लाइव्स, हमारे जीवन। सो now, इसलिए अब इडिपस आर किंग, हमारे राजा Oedipus, most powerful in all men's eyes, तुम जो कि सबसे ज्यादा ताकतवर हो सभी मनुष्यों की आँखों में, नजरों में, वी आर हियर, हम यहाँ पर आए हुए हैं, एज सप्लायंट्स, फरियादियों के रूप में, ऑल बेगिंग यू, हम सभी तुमसे प्रार्थना कर रहे हैं, to find some help for us, कि हमारी कुछ मदद करो, either by listening to a heavenly voice, either या तो बाय लिसनिंग सुनकर, टू अ हेवनली वॉइस यानी एक, अ, जन्नत की आवाज को, देवताओं की आवाज को सुनकर, और या फिर learning from some other human being, किसी दूसरे इंसान से जानकर, अ, या तो, अ, इसमें देवताओं की मदद लो तुम, या फिर इंसानों की मदद लो, यानी जो भविष्यवक्ता हैं इंसान, उनकी मदद लो। For in my view, for क्योंकि इन my view मेरे नजरिए से, मैन ऑफ एक्सपीरियंस, जो अनुभवी लोग हैं, प्रोवाइड, माने उपलब्ध कराते हैं, देते हैं एडवाइस, ऐसी सलाह that gives the best results, जो कि सबसे अच्छे रिजल्ट्स देती है, परिणाम देती है। यानी जो अनुभवी लोग हैं, जो बड़े बूढ़े लोग हैं, बुजुर्ग हैं या फिर जो भविष्यवक्ता हैं, वो अच्छी सलाह देते हैं, उनके परिणाम अच्छे निकलते हैं। तो या तो तुम उनसे सलाह लो या देवताओं से लो। सो now, इसलिए अब you best of man, तुम जो कि इंसानों में सर्वश्रेष्ठ हो, रेज अप आर स्टेट, हमारी स्थिति को सुधारो। रेज अप माने सुधारो, आर स्टेट हमारी कंडीशन को। यहाँ स्टेट के दोनों मतलब हो सकते हैं, हमारे राज्य को सुधारो, थीब्स शहर को सुधारो, या फिर हमारी स्थिति सुधारो। Act to consolidate your fame, act माने काम करो, टू कंसोलिडेट माने सुदृढ़ करने के लिए, सॉलिड करने के लिए, your fame तुम्हारे नाम को, तुम्हारी ख्याति को। यानी अभी आ, तो पहली जो स्पीच थी उसमें Oedipus Rex ने खुद कहा था कि मेरा नाम सभी जानते हैं, मेरी फेम, मेरा नेम सभी जानते हैं, तो भाई जो तुम्हारा नाम है, तुम्हारी ख्याति है, उसको और सुदृढ़ बनाने के लिए, और सॉलिड बनाने के लिए काम करो। फॉर now, क्योंकि अब, thanks to your eagerness, शुक्रिया तुम्हारी ईगरनेस का, तुम्हारी उत्सुकता का, इन अर्लियर डेज, जो कि तुमने पिछले दिनों दिखाई है, the city celebrates you, ये शहर तुमको मानता है। सेलिब्रेट माने मनाना होता है, उत्सव मनाना होता है, तारीफ करना, तो तुम्हारी तारीफ करता है एज इट्स सेवियर, अपने बचाने वाले के रूप में। यानी तुम, तुमने इस शहर को बचाया है तो सेवियर के रूप में तुम्हा, तुमको मानता है, तुम्हारी तारीफ करता है, तुम्हारी प्रशंसा करता है। Don't let our memory of your ruling here declare that we were first set right again and let, later fall, uh, later fell. Don't let our memory, यानी जो हमारी uh, याद है, मेमोरी है, ऑफ your ruling, तुम्हारे शासन की, हियर यहाँ पर, डिक्लेयर, उसको ऐसी घोषणा मत करने दो, दैट के we were first set right again, कि पहले तो हमको वापस सही कर दिया गया। यानी यहाँ स्फिंक्स से हम परेशान थे, जब से लियास की मृत्यु हुई थी, स्फिंक्स ने परेशान कर रखा था, ना कोई बाहर आ पाता था, जा पाता था, तो तुमने हमको सेट राइट माने ठीक कर दिया, अगेन वापस, एंड लेटर फेल, और बा-, बाद में फिर हमें गिरा दिया, हमारा पतन हो गया, तो ऐसा मत होने दो, तुमने पहले सही किया है, तुम हमें फिर से सही करो। नो, नहीं, रेस्टोर आवर सिटी, हमारे शहर को पुनर्स्थापित करो, सो that, ताकि it stand secure, वो सुरक्षित रहे। इन those times past, अतीत के उस वक्त में, you brought us Joy, तुम हमारे लिए खुशी लेकर आए, and with good omens too, और अच्छे शकुन लेकर भी आए। ओमेन्स माने शकुन होते हैं। Be that same man today, आज फिर से वही बंदा बन जाओ, वही इंसान बन जाओ तुम। If you are to rule, अगर तुम्हें राज करना है, शासन करना है, as you are doing now, जैसा कि तुम अभी कर रहे हो, better to be king बेहतर ये होगा कि तुम राजा बने रहो in a land of man, एक ऐसी जमीन पर जिसमें मनुष्य हैं, then in a desert, बजाय एक निर्जन जगह के, यानी एक रेगिस्तान के जहां कोई भी नहीं है। डेजर्ट माने जहां कोई इंसान नहीं है। जब ये बीमारी इतनी हावी हो जाएगी, सारे इंसान मर जाएंगे जैसा कि अभी हो रहा है, तो फिर तुम किस पर राज करोगे? तो इंसानों की एक धरती पर राज करना ज्यादा अच्छा है बजाय डेजर्ट में राज करने के। एन एम्प्टी शिप और सिटी वॉल, एक खाली शिप या जहाज और या फिर एक शहर की दीवारें, is nothing, कुछ भी नहीं है, if no man share a life together there, अगर वहां पर जिंदगी को शेयर करने वाले लोग नहीं हैं, है ना। अभी मैंने एक पोइम अपलोड की थी, the solitude of Alexander Selkirk, तो वहां वो एक निर्जन द्वीप पर है अलेक्जेंडर सेलकर्क, और वो कह रहा है कि मैं इस पूरे द्वीप का राजा हूं, लेकिन मैं खुश नहीं हूँ क्योंकि यहाँ कोई इंसान नहीं है लाइफ को शेयर करने के लिए। तो हमें अपनी ज़िंदगी को शेयर करने के लिए इंसानों की ज़रूरत होती है। तो जब ये सारे इंसान मर जाएंगे तो तुम किसके साथ अपनी लाइफ शेयर करोगे, कहना ये चाहता है priest Oedipus. My poor children, मेरे बेचारे बच्चों, यानी मेरी प्रजा, I know, मैं जानता हूँ, why you have come, कि आप लोग क्यों आए हो। I am not ignorant, मैं बिल्कुल अनभिज्ञ नहीं हूँ, of what you yearn for, yearn माने इच्छा करना, चाहना, कि आप लोग क्या चाहते हो उससे मैं बिल्कुल अनभिज्ञ नहीं हूँ। इग्नोरेंट माने मुझे मालूम ना हो, अनभिज्ञ होना। फॉर I understand, for क्योंकि I understand, मैं समझता हूँ, that you are ill, कि आप लोग परेशान हैं, बीमार हैं, एंड येट, और फिर भी, सिक एज you are, बीमार जैसे कि आप हो, there is not one of you, आप लोगों में से एक भी इंसान ऐसा नहीं है, हुज इलनेस, जिसकी परेशानी इक्वल्स माइन, मेरे बराबर हो, है ना, मैं सबसे ज्यादा पीड़ित हूं। अब वो एक्सप्लेन कर रहा है कि क्यों वो अपने आप को सबसे ज्यादा पीड़ित मानता है। Your agony, तुम्हारा कष्ट, तुम्हारा रंजोगम, comes to each one of you, केवल तुम में से हर एक के पास आता है, एज his alone, केवल उसका, यानी तुम में से हर एक की जो परेशानी है केवल उसकी अपनी अकेले की है। A special pain for him and no one else, केवल उसका अपना दर्द है और किसी का नहीं, क्योंकि हम लोग जो इंसान होते हैं हमें केवल अपनी अपनी परेशानी दिखाई देती है, सामने वाले की परेशानी दिखाई नहीं देती। तो तुम में से हर एक की जो पीड़ा है वो उसकी अपनी अकेले की है, किसी दूसरे की नहीं है। बट लेकिन here in my heart, यहां मेरे दिल में, आई सॉरो, मैं दुखी हूं, फॉर my self, अपने आप के लिए, एंड फॉर the city, और शहर के लिए, एंड फॉर you, और तुम्हारे लिए, ऑल टुगेदर, तुम सबको मिलाकर, तुम सब के लिए मैं दुखी हूं।
You are not rousing me from a deep sleep तुम लोग मुझे गहरी नींद से नहीं जगा रहे हो। तुम लोग ये मत सोचो कि मैं गहरी नींद में सोया हुआ हूँ। मुझे कुछ ज्ञात नहीं है, मुझे कुछ भास नहीं है कि तुम लोगों के साथ क्या हो रहा है। You must know तुम्हें जानना चाहिए। I have been shedding many tears कि मैं बहुत सारे आँसू बहा रहा हूँ। And in my wandering thoughts और अपने घूमते हुए विचारों में एक्सप्लोरिंग मैनी पाथवेज एक्सप्लोरिंग तलाश कर रहा हूँ मैनी पाथवेज बहुत सारे रास्ते। आफ्टर अ केयरफुल सर्च एक सघन तलाश के बाद I grasped the only help that I could find and acted on it I grasped माने मेरी समझ में आई। द ओनली हेल्प एकमात्र मदद दैट आई कुड फाइंड जो मैं पा सका। एंड और एक्टेड ऑन it मैंने उस पर काम कर दिया, यानी एक मदद मुझे समझ में आई और मैंने उस पर काम कर भी दिया। So I have sent away इसीलिए मैंने भेजा है माय ब्रदर इन लॉ अपने साले को सन ऑफ़ मिनोसियस ये ज़रूर याद रखिएगा कि जोकास्टा और क्रियोन के पिताजी कौन है? मिनोसियस। नाम नोट करते जाइएगा, नोटबुक अपने पास रखिए। तो जो मेरा साला है मिनोसियस का बेटा, उसका नाम क्या है? Creon. To Pythian Apollo shrine मैंने उसको कहाँ भेजा है? अपोलो की श्राइन में, अपोलो के मंदिर में। और पिथियन अपोलो को टाइटल दिया गया था क्योंकि उसने एक पाइथन को मारा था। तो मैंने अपोलो के मंदिर भेजा है क्रियोन को। काय लिए भेजा है? टू लर्न यानी जानने के लिए। फ्रॉम हिम उससे what I might do और से कि मैं क्या कर सकता हूँ और क्या कह सकता हूँ टू सेव our city अपने शहर को बचाने के लिए। But when I count days लेकिन जब मैं दिनों की गिनती करता हूँ the time he has been away तो वो वक्त, वो समय जितना कि वो दूर गया है, यानी जितने दिन से वो गया हुआ है क्रियोन I now worry अब मुझे चिंता हो रही है। What he is doing कि वो कर क्या रहा है। For he is been he has been gone too long क्योंकि उसको गए हुए बहुत ज़्यादा लंबा समय हो गया। वेल पास द टाइम यानी अच्छे तरीके से वो समय गुजर चुका है। ही शुड हैव टेकन जो उसको वहाँ मंदिर तक जाने में और वापस आने में लेना चाहिए था। बट when he comes लेकिन जब वो आएगा I will be a wicked man मैं एक दुष्ट आदमी बन जाऊँगा if I do not act on all the god reveals यानी तुम लोग मुझे दुष्ट आदमी मान लेना इफ़ अगर आई डू नॉट एक्ट मैं काम ना करूँ ऑन ऑल उन सब बातों पर द गॉड रिवील्स जो कि ईश्वर या जो देवता हैं वो बताएँ, जो राज खोलें।
रिवील माने बताना। तो जो कुछ भी देवता कहते हैं, अगर मैं उनके अनुसार काम ना करूँ तो आप लोग मुझे एक दुष्ट इंसान मान लेना। प्रीस्ट क्या कहते हैं? What you have said is most appropriate जो भी आपने कहा है वो सर्वथा उचित है, पूरी तरह सही है। फॉर these man here क्योंकि ये जो बंदे हैं यहाँ पर इंसान हैं हैव जस्ट इन्फॉर्म्ड मी उन्होंने अभी अभी मुझे सूचना दी है, खबर दी है दैट क्रियोन इज अप्रोचिंग कि क्रियोन आ रहा है। इडिपस लॉर्ड अपोलो हे देवता अपोलो एज ही रिटर्न्स जैसा कि वो लौट रहा है may fine shining fortune bright as his countenance attend on him तो जब वो लौटे तो फाइन बढ़िया शाइनिंग चमकता हुआ फॉर्च्यून भाग्य ब्राइट चमक, चमकदार एज उतना ही his countenance जितना कि उसका चेहरा है अटेंड ऑन हिम उसके साथ हो, यानी जैसा चमकदार चेहरा है क्रियोन का, वैसा ही चमकता हुआ उसका भाग्य भी हो, यानी कि वो अच्छी खबर लेकर लौटे, ये मेरी ईश्वर से प्रार्थना है। प्रीस्ट इट सीम्स ऐसा लगता है the news he brings is good कि खबर जो वो लेकर आया है अच्छी खबर है। If not he would not wear that wreath around his head अगर ऐसा नहीं होता if not अगर ऐसा नहीं होता he would not wear तो वो नहीं पहनता द रीद वो हार, वो माला अराउंड his head अपने गले में। अ लॉरल एक ऐसा मुकुट थिकली पैक्ड विद बेरीज जो पूरी तरीके से पैक है विद बेरीज यानी बेरों से। तो बेरों से लदा हुआ मुकुट जो उसने धारण कर रखा है, जो माला उसने पहन रखी है, वो ना पहने होता। तो ये इस तरीके का प्रथा थी, चलन था कि अगर कोई वहाँ से फरियादी लौटता था ओरेकल से तो वो अगर अच्छी खबर है उसके पास गुड न्यूज़ है तो बेरों की बेरीज की एक माला वो पहन के आता था। Oedipus we will know soon enough he is within earshot तो हमें जल्द ही पता चल जाएगा क्योंकि वो आ, करीब ही है पास में ही है। और ये ईयर शॉट क्या होता है? मतलब आ, कान जहाँ तक सुन सकते हैं इतनी दूर है कि अगर वो वहाँ से बोल दे तो मेरे कान सुन सकते हैं तो जो ये डिस्टेंस होती है ईयर शॉट कहलाती है। Enter Creon Oedipus calls to him as he approaches तो अब क्रियोन प्रवेश करता है और इडिपस उसको आवाज देता है जब वो आता है। माय रॉयल किंसमैन मेरे राजसी रिश्तेदार, है ना, यानी मेरे साले। आ, <laughs> साले तो गाली होती है। चाइल्ड ऑफ मिनोसियस मिनोसियस के बेटे तो अब रिश्ते में उसका साला है तो क्या किंसमैन कह के वो बुला रहा है। What message do you bring us from the god तो देवताओं से, ईश्वर से तुम हमारे लिए क्या संदेश लाए, क्या पैगाम लाए? क्रियोन गुड न्यूज़ अरे अच्छी खबर लाया हूँ। I tell you मैं तुम्हें बता रहा हूँ। If things work out well अगर सब कुछ ठीक रहा then these troubles तो फिर ये जो परेशानियाँ हैं सो डिफ़िकल्ट टू बियर जो बर्दाश्त करने में इतनी कठोर हैं, इतनी मुश्किल है कि नाकाबिले बर्दाश्त हैं will end up ख़त्म हो जाएँगी ब्रिंगिंग अस ग्रेट बेनिफिट्स और हमें बहुत फ़ायदा होगा, यानी हमें बहुत लाभ होगा अगर सब कुछ ठीक रहा तो। अच्छी खबर लेके आया हूँ। Oedipus what is the oracle जल्दी बताओ कि भविष्यवाणी क्या है। So far your words inspire in me no confidence और फियर सो फार अभी तक तो your words तुम्हारे शब्द, तुम्हारे अल्फाज इंस्पायर इन मी मेरे अंदर पैदा कर रहे हैं। नो no, नहीं पैदा कर रहे हैं। कॉन्फिडेंस और फियर ना तो कोई मुझे विश्वास हुआ अभी तक ना डर। किसी भी तरीके की फीलिंग समझ में ही नहीं आ रही कि तुम क्या खबर लाए हो। Creon if you wish to hear the news in public अब क्रियोन चाहता है कि जीजाजी अंदर चलें और अंदर चल के हम बात करें। लेकिन इडिपस को बहुत जल्दी है जानने की। तो क्रियोन कह रहा है कि अगर आप पब्लिक में ही, जनता के सामने ही खबर सुनना चाहते हैं I am prepare to speak तो मैं बोलने को तैयार हूँ। और we could step inside या फिर हम अंदर चलें। Oedipus speak out to everyone अब इडिपस कह रहा है कि सबके सामने बोलो द ग्रीफ I feel जो पीड़ा मैं महसूस कर रहा हूँ, जो दुख मैं महसूस कर रहा हूँ फॉर these citizens इन नागरिकों के लिए इज़ इवन ग्रेटर वो और भी बड़ा है देन एनी पेन किसी भी पीड़ा से I feel for my own life जो मैं अपनी ज़िंदगी के लिए महसूस करता हूँ। Creon then let me report what I heard from the god ठीक है तो फिर मैं रिपोर्ट कर रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ जो मैंने सुना देवताओं से। Lord Phoebus clearly orders us यानी देवता फीबस ने क्लियरली स्पष्ट रूप से ऑर्डर्स अस हमको आज्ञा दी है टू ड्राइव अवे बाहर भगाने की, दूर भगाने की the polluting stain polluting माने प्रदूषणकारी स्टेन माने धब्बा। This land has harboured जो इस धरती ने हार्बर माने अंदर, अपने अंदर समा रखा है, समेट रखा है, छुपा रखा है। इस शहर में एक गंदा धब्बा, दाग छिपा हुआ है, उसको दूर करने की आज्ञा दी है, हुक्म दिया है लॉर्ड फीबस ने। फीबस सूर्य देवता।
It will not be healed, इसका इलाज नहीं होगा, ये जो महामारी फैली हुई है ये ठीक नहीं होगी। If we keep nursing it, अगर हम उसको संभालते रहे, बचाते रहे, छुपाते रहे, वो जो धब्बा है, वो जो बंदा है, एक गंदा आदमी, उसने, उसकी वजह से ये सारी बीमारी फैली हुई है। Oedipus, what sort of cleansing, यार कैसी सफाई, किस तरीके की सफाई करनी है, ये कौन सा धब्बा है जो हमको साफ करना है। एंड दिस डिजास्टर, और ये महामारी और ये आपदा विपदा, how did it happen, ये हुआ कैसे? क्रियोन, बाय बैनिशमेंट, यानी बैनिशमेंट देकर, यानी देश निकाला देकर, और एटोन फॉर मर्डर, या फिर एटोन माने बराबरी करके, फॉर मर्डर हत्या की, बाय शेडिंग ब्लड अगेन, फिर से खून बहाकर, यानी जिसने खून बहाया है खून के बदले खून बहाकर, या फिर बेनिशमेंट, देश निकाला देकर। For blood brings on the storm, for क्योंकि ब्लड खून, ब्रिंग्स ऑन लेकर आया है, the storm वो तूफान, विच ब्लास्ट्स आवर स्टेट, जिसने बर्बाद कर रखा है हमारे राज्य को, वो एक खूनी और एक खून की वजह से है। Oedipus, and the one whose fate the god revealed, what sort of man is he? और भाई जिस बंदे का भाग्य देवताओं ने रिवील किया है, बताया है, किस तरीके का बंदा है वो, कौन है वो इंसान? क्रियोन, बिफोर you came, अब वो कहानी बता रहा है कि तुम्हारे आने से पहले, माय लॉर्ड मेरे स्वामी, to steer our ship of state, यानी जब तुम आए, टू स्टीयर माने चलाने के लिए, आर शिप माने जहाज को, ऑफ स्टेट राज्य के, यानी तुम हमारे जहाज, हमारे राज्य के जहाज को चलाने के लिए आए, उससे पहले Laius ruled this land, Laius राज करता था इस धरती पर, यानी इस राज्य पर, थीब्स पर लियास का राज था। Oedipus, I have heard that, वो तो मैंने सुना है, but never saw the man, लेकिन उस मनुष्य को मैंने कभी देखा नहीं, लियास नाम के बंदे को मैंने कभी देखा नहीं। Creon, Laius was killed, Laius की हत्या की गई थी। And now the god is clear, और अब देवता स्पष्ट हैं, यानी उनको साफ समझ में आ रहा है, वो साफ बता रहे हैं। Those murderers, वो हत्यारे, ही टेल्स अस, वो हमको बता रहे हैं, यानी जो देवता हैं अपोलो, उन्होंने बताया है।
मस्ट बी पनिश्ड, उसको सजा मिलनी चाहिए, दंड मिलना चाहिए। Whoever they may be, वो लोग चाहे जो भी हों जिन्होंने हत्या की है लियास की, उनको सजा मिलनी चाहिए। Oedipus, and where are they, और वो कहाँ हैं? इन what country, किस देश में है? Where am I to find the a trace of this ancient crime, where am I to find, मुझे कहाँ मिल सकता है अ ट्रेस, कोई भी क्लू, कोई भी निशान ऑफ this ancient crime, इस पुराने अपराध की, क्योंकि उसे 15-16 साल हो गए यहाँ पे आए हुए, तो 15-16 साल पहले का अपराध है, तो भाई उतने पुराने अपराध का मुझे कोई, अ, ट्रेस, निशान कैसे मिल सकता है? I will be, it will be hard to track, track माने पता लगाना, it will be hard, ये मुश्किल होगा, पता लगाना तो मुश्किल होगा। क्रियोन, here in thieves, यहाँ थीब्स में, सो सेड द गॉड, ईश्वर ने, देवताओं ने ऐसा कहा है कि वो बंदा यहीं है, थीब्स में है। What is sought is found, what is sought जिसको ढूंढा जाता है, सीक की सेकंड और थर्ड फॉर्म है, एस डबल ई के सीक माने तलाश करना, और सॉट उसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म है, तो यहाँ पर थर्ड फॉर्म I. What is sort, जिसको तलाश किया जाता है, खोजा जाता है, is found, वो मिल जाता है, जिन खोजा तिन पाइयां। बट what is overlooked, लेकिन जिसको ओवरलुक माने अनदेखा किया जाता है, एस्केप्स, वो बचकर निकल जाता है। Oedipus, when Laius fell in bloody death, जब लियास खून, खूनी मौत से, मतलब जब मरकर गिरा था, वेयर वाज ही, तब वो कहाँ था? एट होम, घर पर था, और इन द फील्ड्स, या फिर खेतों में था, और इन अनदर लैंड, या फिर कहीं विदेश में था, दूसरे राज्य में था। क्रियोन, ही वॉज अब्रॉड, वो बाहर था, on his way to Delphi, Delphi जा रहा था, डेल्फी के अपने रास्ते में था। That's what he told us, ये कहकर वो हमसे गए थे, यही बात उन्होंने बताई थी कि भाई मैं डेल्फी जा रहा हूं। ही बिगेन द ट्रिप, उन्होंने यात्रा खत शुरू की, बट did not return, लेकिन वापस नहीं आए। Oedipus, was there no messenger, क्या कोई, अ, कासिद नहीं था, कोई, अ, संदेशवाहक नहीं था? नो कंपेनियन, कोई साथी नहीं था। Who made the journey with him, जिसने उनके साथ यात्रा की हो। एंड विटनेस्ड, और अपनी आंखों से देखा हो। व्हाट टुक प्लेस, जो कुछ भी हुआ। अ पर्सन, कोई ऐसा बंदा। Who might provide some knowledge, जो कुछ ऐसी जानकारी दे सके मैन could use, जिसे मनुष्य प्रयोग कर सके, यानी वो जानकारी कुछ काम आ सके, ऐसी कोई जानकारी देने वाला नहीं है क्या? क्रियोन, दे ऑल डाइड, वो सभी मारे गए, एक्सेप्ट सिवाय फॉर वन, एक बंदे के, who was afraid, जो कि डर गया था, एंड रेन अवे, और भाग गया था। There was only one thing, केवल एक ही चीज थी, ही could inform अस, जो वो हमें बता सका, ऑफ विद कॉन्फिडेंस, यानी पूरे विश्वास के साथ, about the thing he saw, उस चीज के बारे में, उस घटना के बारे में जो उसने देखी, केवल एक बात बता पाया वो। Oedipus, what was that, और वो बात क्या थी? We might get somewhere if we had one fact, अगर हमें एक बात भी पता चल जाए तो हम कहीं पहुँच सकते हैं। We could find many things, फिर हमें बहुत सारी चीजें पता लग सकती हैं, अगर एक चीज, एक क्लू पता लग जाए तो फिर बहुत सारी चीजें पता लग सकती हैं। If we possessed some slender hope, अगर हमारे पास स्लेंडर माने हल्की सी भी होप माने उम्मीद हो, टू गेट अस गोइंग, कि हम आगे बढ़ सकते हैं, तो इसकी हल्की सी भी उम्मीद हो तो हम आ, पता लगा सकते हैं, जरा बताओ तो। क्रियोन, ही टोल्ड अस, उसने हमें बताया, it was robbers, कि डाकू थे, हु अटैक्ड देम, जिन्होंने उन पर हमला किया। Not just a single man, कोई एक बंदा नहीं था, अ गैंग ऑफ देम, पूरा गैंग था, पूरा समूह था डाकुओं का। They came on with force, वो पूरी ताकत के साथ आए, एंड किल्ड हिम, और उसको मार डाला, यानी कि लियास को मार डाला। Oedipus, how would a thief have dared to do this, एक चोर की इतनी हिम्मत कैसे हो सकती है कि वो ये कर सके? Unless he had financial help from thieves, अगर उसको थीव्स से कुछ आर्थिक मदद ना मिली हो, यानी थीव्स के किसी बंदे ने उसको ऐसा करने के लिए पैसे ना दिए हो, रिश्वत ना दी हो, तो कोई एक चोर ऐसा कैसे करने की हिम्मत कर सकता है? Creon, that's what we guessed, हाँ यही अंदाजा हमने भी लगाया था। But once Laius was dead, लेकिन एक बार जब लियास की मृत्यु हो गई, we were in trouble, हम परेशानी में पड़ गए। So no one sought revenge, इसलिए किसी ने बदला लेने की कोशिश नहीं की। यहाँ भी सीक की सेकंड फॉर्म आई है कि किसी ने बदला लेने की कोशिश नहीं की, क्योंकि जो स्फिंक्स थी ना वो परेशानी हमारे सामने आ गई लियास के मरते ही, तो कौन बदला ले, ना कोई शहर से बाहर आ पा रहा है ना जा पा रहा है, तो बदला लेने की कोशिश नहीं की। Oedipus, when the ruling king had fallen, यानी जब राज करने वाला राजा जा, चला गया इन this way इस तरीके से what bad trouble blocked your path what माने कौन से बैड ट्रबल बुरी परेशानी ने ब्लॉक्ड माने रोक दिया your path तुम्हारा रास्ता। प्रिवेंटिंग you तुम्हें रोक लिया फ्रॉम लुकिंग इनटू it इसमें लुकिंग इनटू मतलब इन्वेस्टिगेशन करने से, इसमें और जानकारी निरीक्षण करने से किस चीज ने तुम्हें रोक दिया? Creon it was the Sphinx ये स्फिंक्स थी। इसकी कहानी मैं पहले बता चुकी हूँ आपको, उसके बारे में पूरा बता चुकी हूँ। She sing वो गाया करती थी हर क्रिप्टिक सॉन्ग मतलब कि अपना क्रिप्टिक माने मिस्टीरियस एनिग्मेटिक अपना रहस्यमयी गीत गाया करती थी एंड सो फोर्स्ड अस और इसलिए उसने हमें मजबूर कर दिया टू पुट असाइड एक और रखने का something we found obscure something एक ऐसी चीज we found जो हमें लग रही थी ऑब्सक्योर माने धुंधली, जिसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिल रही थी, धुंधली सी चीज थी, उसको हमने साइड पर रख दिया, एक और रख दिया। To look into the problem उस समस्या को देखने के लिए we now faced जो हमारे सामने थी। तो भाई लियास को किसने मारा, क्यों मारा, कैसे मारा, तो वो बात हमको वैसे भी समझ में नहीं आ रही थी, तो वो हमने मामला एक तरफ रख दिया। अब ये जो समस्या सामने थी स्फिंक्स की, हम उसको देखने लगे कि भाई इसका क्या हल निकाला जाए। Oedipus then I will start afresh तो फिर तो मुझे नए सिरे से शुरू करना पड़ेगा। एंड वंस अगेन और एक बार फिर से शेड लाइट ऑन डार्कनेस रोशनी डालनी पड़ेगी अंधेरे पर, यानी ये तो बिल्कुल अंधेरा मामला है। It is most fitting that Apollo demonstrates his care for the dead man. It is most fitting, ये बहुत अच्छी बात है, that Apollo demonstrates कि अपोलो ने दिखाई है his care अपनी चिंता फॉर the dead man उस मरे हुए इंसान के लिए, यानी लियास के लिए, and worthy of you too और ये तुम्हारे लायक भी है, मतलब कि तुम्हारे लिए भी ये उचित है कि तुम इसमें देखो, क्योंकि भाई वो तुम्हारा जीजा था लियास मेरे आने से पहले। And so you will see how I will work with you और इसलिए तुम देखोगे कि मैं कैसे तुम्हारे साथ मिलकर काम करूंगा, एज is right जैसा कि सही भी है, सीकिंग वेंजियंस बदला लेंगे, फॉर this land इस धरती के लिए, as well as for the god और देवताओं के लिए, क्योंकि देवताओं का भी ऐसा ही कहना है। This पॉल्यूटिंग स्टेन ये गंदा धब्बा, I will remove मैं इसको दूर करके रहूंगा, not for some distant friends किसी दूर के दोस्त की खातिर नहीं, बट फॉर my self बल्कि अपने लिए।
For whoever killed this man, अब यहाँ गजब की ड्रामेटिक आयरनी है, आप देखेंगे पूरा ड्रामा आयरनी से भरा हुआ है। ये गंदा धब्बा जिसको वो दूर करने की बात कह रहा है, आप लोगों को पता है कि ये धब्बा वो खुद है, उसने खुद लियास को मारा है, उसने खुद जोकास्टा से आकर शादी की है। तो अब देखिए वो क्या कह रहा है, this polluting stand, ये गंदा बदनुमा धब्बा दाग, तो ये बदनुमा दाग कौन है? वो खुद। I will remove, मैं उसको हटा कर रहूँगा, not for some distant friend, किसी दूर के दोस्त के लिए नहीं, बट फॉर my self, बल्कि अपनी खुद की खातिर। कितनी बड़ी ड्रामेटिक आयरनी है। फॉर क्योंकि हुएवर किल्ड, जिस किसी ने भी मारा हो, this man, इस मनुष्य को यानी लियास को, मे सून एनफ, यानी वो जल्द ही डिजायर, कोशिश करेगा, उसकी इच्छा होगी, टू टर्न his hand, अपना हाथ घुमाने की, टू पनिश मी, मुझे भी दंडित करने के लिए, इन द सेम वे, इसी तरीके से, एज वेल भी, यानी मुझे भी वो उसी तरीके से अपने रास्ते से हटाना चाहेगा जिस तरीके से उसने लियास को मारा, कल वो मुझे भी मार डालेगा। दस, इस प्रकार, इन अवेंजिंग लियास, लियास का बदला लेकर, आई सर्व my self, मैं खुद की सेवा कर रहा हूँ। देखिए तो कैसी सेवा कर रहा है वो खुद की। <laughs> आप जगह जगह आयरनी देखेंगे और महसूस करेंगे कि क्यों ये बेस्ट ड्रामा कहा जाता है पूरे वर्ल्ड लिटरेचर का। बट now, लेकिन अब, my children, मेरे बच्चों, क्विकली, जल्दी से, एज you can, जितनी जल्दी आप कर सकते हो, स्टैंड अप, खड़े हो जाओ, फ्रॉम these alter steps, इन वेदी की सीढ़ियों से, and raise your suppliant branches, और अपनी ये फरियादी शाखाएँ उठाओ। समवन मस्ट कॉल, किसी को बुलाना चाहिए, the Theban people, Thebes के लोगों को, टू असेंबल हियर, कि सब आकर यहाँ पर इकट्ठा हो जाएँ। I will do everything, मैं वो सब कुछ करूँगा, I can, जो मैं कर सकता हूँ, विद the God's help, ईश्वर की सहायता से, देवताओं की मदद से, this will all come to light successfully, सफलता के साथ ये सब कुछ सामने आ जाएगा, और else will prove our common ruin, अरे यार नहीं आ पाया तो फिर ये हम सब का कॉमन यानी सामान्य रुइन, बर्बादी, तो अगर बर्बादी होगी तो हम सब की होगी, आबादी होगी तो हम सब की होगी। अगर पता चल गया कि हत्यारा कौन है तो हम सब, अ, इस मुसीबत से छुटकारा पा लेंगे, और नहीं पता चला तो हम सभी बर्बाद होंगे। Oedipus and Creon go into the palace, Oedipus और क्रियोन, अ, महल में चले जाते हैं। तो यहाँ पर ये Prologue खत्म हो जाता है। अ, मैं जो टेक्स्ट, <laughs> चलिए आप जो टेक्स्ट ढूंढे, एक दो टेक्स्ट और तलाश कर लें, तो वहाँ पर यहाँ लिखा हुआ है कि ये यहाँ पर ख़त्म हुआ Prologue, और अब जो ये शुरू हो रहा है ये Parodos है, यानी ओपनिंग, अ, कोरिक, अ, सॉन्ग है। अच्छा सॉरी अभी तो पहले प्रीस्ट की ये स्टेटमेंट है, पहले प्रीस्ट का स्टेटमेंट इसके बाद ये होगा। आ, तो प्रीस्ट कहता है let us get up children चलिए तो भाई आ, लोगों भाइयों हम सब लोग उठते हैं। चिल्ड्रन बार बार शब्द आया। चिल्ड्रन मतलब बच्चे नहीं यहाँ पर बूढ़े भी हैं जवान भी हैं बच्चे भी हैं। तो इन ऑल मिलाकर पूरी प्रजा के लिए आया है सारे लोगों के लिए। तो चलिए भाई हम सब लोग चलते हैं। For this man has willingly declared क्योंकि इस बंदे ने विलिंगली अपनी इच्छा से खुशी से डिक्लेयर्ड माने घोषणा की है just what we came for उस चीज की जिसके लिए हम यहाँ आए थे यानी हमारी फरियाद सुन ली है। एंड मे फीबस और ईश्वर करे कि मतलब जो फीबस है जो देवता है हमारा मुख्य देवता हु सेंड this oracle जिसने ये भविष्यवाणी भेजी है कम एज आर सेवियर वो हमारा बचाने वाला साबित हो एंड एंड आर सिकनेस और हमारी जो बीमारी है जो हमारी महामारी है परेशानी है उसको खत्म कर दे। तो अब ये यहाँ पर Prologue खत्म होता है। The priest and the citizens leave जो पुजारी हैं और जो नागरिक हैं शहर के वो सब चले जाते हैं। Enter the chorus of Theban elders Thebes के जो बुजुर्ग लोग हैं उनका कोरस उनका समूह आकर स्टेज पर आता है। और अब ये क्या है? Parodos कहलाता है। नोट कर लीजिएगा P A R O D O S Parodos. Chorus O sweet speaking voice of Zeus तो ये ओपनिंग कोरिक सॉन्ग है Parodos मैं बता चुकी हूँ बार बार आपको बता रही हूँ नोट जरूर कर लीजिएगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में पूछा जाएगा P A R O D O S तो ओ स्वीट स्पीकिंग वॉइस अरे मीठी बोलने वाली आवाज ऑफ ज्यूस ज्यूस देवता की you have come to glorious Thebes you have come तुम आई हो टू ग्लोरियस वैभवशाली थीब्स में फ्रॉम गोल्डन पाइथो यानी गोल्डन यानी सुनहरी पाइथो जो अभी आपको बताया था ना पिथियन गॉड जिसने पाइथन को मारा था। But what is your intent लेकिन तुम्हारा इरादा क्या है? तो ज्यूस की आवाज यानी जो भविष्यवाणी हुई है तुम्हारा इरादा क्या है? किस तरीके की भविष्यवाणी है? My fearful heart twist on the rack and shakes with fear my fearful मेरा डरा हुआ हार्ट दिल ट्विस्ट माने मुड़ रहा है ऐंठ रहा है ऑन the rack rack वो जगह होती थी जहाँ कैदियों को दंड दिया जाता था, चारों ओर से बांध दिया जाता था हाथ पैरों को और फिर उन्हें खींचा जाता था। तो रैक पर जैसे मेरा दिल हो और वो ऐंठ रहा है एंड शेक्स और कांप रहा है विद फियर डर से। ओ डीलियन हीलर तो ये डीलियन हीलर का है डेलोस एक आइलैंड है, द्वीप है एजियन सी में जहां पर माना जाता है कि अपोलो का जन्म हुआ। तो तुम डीलियन हीलर यानी डेलोस के रहने वाले हील हील माने सही करना शिफा देना इलाज करना तो तुम राहत देने वाले Delian who from for whom we cry aloud for whom जिसके लिए we cry हम चिल्ला रहे हैं अलाउड ज़ोर ज़ोर से। इन होली ओ होली पवित्र पायस ओ माने डर होता है। तो हम डर कर यानी जब व्यक्ति डरता है तो धर्म की ओर, ईश्वर की ओर देखता है तो हम तुम्हारी ओर देख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं डर कर। What obligation will you demand from me what obligation obligation कर्तव्य ड्यूटी यानी आप क्या चाहते हो? Will you demand यानी आप चाहते हो फ्रॉम मी मुझसे, यानी आप क्या चाहते हो, हम क्या करें? अ थिंग अननोन और now renewed with the revolving years यानी क्या तुम कोई ऐसी चीज़ चाहते हो अननोन जो अज्ञात है और now renewed या फिर अब कुछ नया बताना चाहते हो विद the revolving years यानी जो साल घूम रहे हैं, चल रहे हैं, उनमें कुछ नया हुआ है, कुछ ऐसा नया आप हमसे चाहते हो। इमॉर्टल वॉइस अमर आवाज़ O child of golden hope अरे तुम चाइल्ड पैदाइश ऑफ़ गोल्डन होप सुनहरी उम्मीद के। तो जो फीबस है, सूर्यदेव है उसकी जो किरणें होती हैं, वो गोल्डन होती हैं रेज जो होती हैं, गोल्डन रेज होती हैं। तो तुम सुनहरी जो उम्मीद है उसके पैदाइश स्पीक टू मी तुम मुझसे बात करो, मुझे बताओ। First I call on you सबसे पहले मैं तुम्हें आवाज़ देता हूँ एथेना the immortal. तो एथेना मैंने आपको बताया था ज्ञान की देवी है। तो अमर देवी Athena daughter of Zeus Zeus की बेटी and on your sister too और मैं तुम्हारी बहन को भी आवाज़ देता हूँ आर्टिमिस आर्टिमिस को who guards our land जो हमारी धरती की रक्षा करती है एंड सिट्स और बैठती है on her glorious round throne अपने ग्लोरियस चमकते हुए वैभवशाली शानदार राउंड गोल थ्रोन गद्दी पर सिंहासन पर इन आर मार्केट प्लेस हमारे मार्केट प्लेस में, यानी वहाँ पर उसका, उसकी गद्दी बनी हुई है। जैसे जगह जगह देवी देवताओं के मंदिर बने होते हैं, उनकी गद्दी बनी होती है तो उसका सिंहासन हमारी मार्केट प्लेस में बना हुआ है तो मैं उसका भी आह्वान करता हूँ। एंड ऑन फीबस और मैं फीबस को भी आह्वान करता हूँ, उसको भी पुकारता हूँ who shoots from far away जो कि दूर से अपनी किरणें भेजता है है ना? फीबस जो सूर्य है, वो दूर से शूट्स यानी अपनी तीर भेजता है, किरणें भेजता है फ्रॉम फार अवे दूर से। O you three guarding guardians against death अरे तुम तीनों गार्डियंस रक्षक, संरक्षक अगेंस्ट डेथ मौत के खिलाफ अपियर टू मी तुम मेरे सामने आओ।
If before now you have ever driven off, if अगर, बिफोर now अब से पहले, you have ever driven off आपने कभी दूर किया हो, अ फायरी प्लेग, फायरी माने आग देने वाला या फिर बर्बाद करने वाला, परेशान करने वाला, कष्ट देने वाला, परेशानियां देने वाला, प्लेग माने बीमारी, महामारी, टू कीप डिजास्टर यानी मुसीबत को रखने के लिए, दूर रखने के लिए, फ्रॉम the city हमारे शहर से, एंड have banished it और उसको दूर किया हो, then come to us this time as well, तो इस वक्त भी हमारे पास आओ। यानी अगर आपने पहले अतीत में कभी हाँ, मुसीबतों से हमें बचाया हो तो आज भी आओ और हमें मुसीबतों से बचाओ। Alas, the pains I bear are numberless. Alas, hi, the pains वो दर्द, वो कष्ट, आई बियर जो मैं बर्दाश्त कर रहा हूँ, आर नंबरलेस वो अनगिनत हैं। My people now मेरे लोग अब, ऑल सिक सभी बीमार हैं, विद प्लेग महामारी से, आर माइंड्स हमारे दिमागों को, कैन फाइंड नो वेपन्स कोई हथियार नहीं मिल रहा है, टू हेल्प जिससे मदद मिले, विद आर डिफेंस अपने आप की हिफाजत करने में, अपनी सुरक्षा करने में हमें मदद मिले, ऐसा कोई हथियार हमें हमारे दिमाग नहीं सोच पा रहे हैं। Now the offspring of our splendid earth no longer grow. Now अब, the offspring माने बच्चे, ऑफ आर स्प्लेंडेड अर्थ हमारी शानदार धरती के, नो लॉन्गर ग्रो अब नहीं उगते। तो धरती के जो बच्चे हैं वो पेड़ पौधे हैं, फसलें हैं, तो फसलें नहीं उग रही हैं। Nor do our women crying out in labour, और जो हमारी औरतें हैं क्राइंग आउट जो चीख रही हैं, इन लेबर माने प्रसव पीड़ा में, बच्चे पैदा करने के दौरान, गेट देयर रिलीफ ना ही उनको कोई रिलीफ मिल रहा है, राहत मिल रही है, from a living new born child एक जीवित नए पैदा हुए बच्चे से। जब लेबर पेन होता है सबसे ज्यादा भयानक होता है, अगर दुनिया में कोई दर्द है तो एक तो हार्ट अटैक जब पड़ता है तो बहुत ज्यादा तेज दर्द होता है, और दूसरा जो लेबर पेन है वो दुनिया में सबसे ज्यादा भयानक होता है, जो पुरुषों को कभी महसूस करने को नहीं मिलता, स्त्रियों ने ही महसूस किया है उसको, तो वो बहुत भयानक दर्द होता है। लेकिन जब माँ अपने नए पैदा हुए बच्चे को देखती है तो वो अपने उस पूरी पीड़ा को भूल जाती है। लेकिन ये राहत इन माओं को नहीं मिल रही है, उनको लेबर पेन तो हो रहा है लेकिन जो बच्चे पैदा हो रहे हैं वो जीवित नहीं है, मरे हुए हैं, तो इसलिए उनको कोई रिलीफ नहीं मिल रहा है। एज you can see, जैसा कि आप देख सकते हैं, वन बाय वन एक एक करके दे सूप अवे, वो खत्म होते जा रहे हैं, वो उड़ते जा रहे हैं। Off to the shores of the evening god, कहाँ जा रहे हैं? शोर्स माने किनारों पर, ऑफ the evening God शाम के देवता के, यानी जैसे चिड़िया उड़ती चली जाती हैं, शाम को कहीं गायब हो जाती हैं, वैसे ही शाम के देवता की ओर समुंदर के उस किनारे को चलते जा रहे हैं। Like birds faster than fire which no one can resist और जैसे कि वो चिड़िया हों फास्टर देन फायर जो आग से भी तेज जिनकी गति होती है which no one can resist जिनसे कोई नहीं बच पाता। Our city dies हमारा शहर मर रहा है। We have lost count हम गिनती खो चुके हैं, गिनती भूल गए हैं ऑफ़ ऑल the dead कि कितने लोग मर चुके हैं, सारे मरे हुए लोगों की गिनती तक हमें मालूम नहीं है। Her sons lie in the dirt unpitied her sons उसके बेटे, उसके बच्चे लाई पड़े हुए हैं इन the dirt धूल में अनपिटीड जिन पर कोई दया नहीं कर रहा अनलिमिटेड जिन पर कोई नहीं रो रहा। तो लाशों पर रोने वाला तक कोई नहीं है, उन पर रहम करने वाला तक कोई नहीं है, उनको दफनाने वाला तक कोई नहीं है। Corpses spread in the pestilence corpses लाशें स्प्रेड बिखरी हुई हैं the pestilence अच्छा वो और भी ज़्यादा फैला रही हैं महामारी को, क्योंकि महामारी से लोग मर रहे हैं और मरे लोगों से फिर बीमारी आगे फैल रही है। तो कॉर्पसेस स्प्रेड the pestilence महामारी को और फैला रही हैं while youthful wives and grey haired mothers जबकि यूथफुल युवा वाइव्स पत्नियाँ एंड ग्रे हेयर्ड मदर्स और सफ़ेद बालों वाली माएँ ऑन the altar steps यानी बेदी की सीढ़ियों पर वेल रो रही हैं एवरीवेयर हर ओर एंड क्राई और चीख रही हैं इन सप्लिकेशन फरियाद में सीकिंग तलाश कर रही हैं टू रिलीव राहत पाने के लिए there agonising pen उनका जो दर्द देने वाला, उनका जो पीड़ित करने वाला, कष्टों से भरा हुआ पेन है, दुख दर्द है, उसके लिए कहीं राहत मिल जाए, वो देख रही हैं। यानी माओ के बेटे मर रहे हैं युवा औरतों के पति मर रहे हैं तो वो सब कहीं राहत पाने के लिए तलाश कर रही हैं। Their solemn chants ring out their solemn उनकी पवित्र चांट्स माने मंत्र, वो जो बोल रही हैं, गा रही हैं, चीख रही हैं, रो रही हैं रिंग आउट वो सब रिंग आउट माने गूंज रहे हैं। They mingle with the voices of lament और वो जो विलाप की आवाज़ें हैं, वो आपस में मिल रही हैं। कहीं से चांट्स मंत्रों की आवाज़ आ रही है, मंदिरों में पूजा हो रही है, वेदियों पर मंत्र जाप किए जा रहे हैं तो चीखों की आवाज़ें और मंत्र जाप की आवाज़ें वो सब आपस में मिल रही हैं। ओ जियस गोल्डन ड्यूटर अरे जियस की गोल्डन माने सुनहरी बेटी सेंड your support अपनी सपोर्ट भेजो, अपना राहत भेजो एंड स्ट्रेंथ और ताकत भेजो your lovely countenance अपना प्यारा मुखड़ा दिखाओ जीएस की बेटी, यानी एथेना से इन्होंने प्रार्थना की।
फिर आगे देखिए, and that ravenous Ares god of killing, और वो रेवेनस माने लालची भयानक Ares, Ares god of killing जो कि हत्या का देवता है, यानी उसको मारना लोगों को पसंद है, लोगों को पीड़ा देना, मारना काटना पसंद है Ares. Who now consumes me as he charges on with no bronze shield but howling battle cries, let him turn his back and quickly leave this land. Who now consumes me, जो इस वक्त मुझे खाए जा रहा है, as he charges on, और जैसा कि वो चार्ज ऑन माने चढ़ाई कर रहा है, आक्रमण कर रहा है, विद नो ब्रॉन्ज शील्ड, यानी कोई भी कांस्य की शील्ड नहीं है, शील्ड माने जिससे हम अपनी सुरक्षा कर सकें, ऐसी कोई शील्ड हमारे पास नहीं है, ढाल नहीं है हमारे पास कोई, बट हाउलिंग बल्कि चीखती हुई चिल्लाती हुई बैटल क्राइज युद्ध की चीखें हैं, हमें बचाने वाला कोई नहीं है, चारों तरफ से युद्ध की चीखें हैं। Let him turn his back, कहो उससे वो मुड़ जाए, अपनी पीठ मोड़ ले, and quickly leave this land, और जल्दी ही इस धरती को छोड़कर चला जाए, थीब्स को छोड़कर चला जाए। With a fair following wind to carry him, एक अच्छी हवा उसके पीछे पीछे जाए, उसको ले जाए, उसको धक्का देती हुई ले जाए। To the great chamber of Amphitrite, और कहाँ ले जाए, उस बड़ी सी गुफा में एम्फीट्राइट की। तो ये एम्फीट्राइट कौन है भाई? एम्फीट्राइट की गुफा में ले जाए। ये पोसिडोन की पत्नी है, गॉडेस ऑफ सी है, समुद्र की देवी है, और पोसिडोन जो कि समुद्र का देवता है, उससे उसकी शादी हुई है, तो उसकी गुफा में ले जाए इसको। किसको ले जाए? एरीज को। इसको गॉड ऑफ किलिंग भी है और इसको प्लेग लाने वाला, ब्रिंगर ऑफ प्लेग भी कहा जाता है, <clears throat> महामारियों को भी यही फैलाता है। तो इसको ले जाके समंदर की गुफा में छिपा दे। और इनहॉस्पिटेबल वेव्स ऑफ थ्रेसी, या फिर जो इनहॉस्पिटेबल, हॉस्पिटेबल जो दोस्ताना होती हैं, इनहॉस्पिटेबल जो कि गैर दोस्ताना होती हैं, दुश्मनी से भरी हुई, परेशान करने वाली वेव्स माने लहरें ऑफ थ्रेसी, थ्रेसी की लहरों में ले जाकर इसको छिपा दे। ये थ्रेसी उसकी फेवरेट जगह है, यानी एरीज की, एरीज जहाँ रहता है तो वहीं चला जाए ये एरीज थ्रेसी में और वहीं जाकर छिप जाए। For if destruction does not come at night, then day arrives to see it does its work. क्योंकि अगर डिस्ट्रक्शन रात में नहीं होता, रात में विनाश नहीं होता, तो दिन में होता है, यानी दिन रात विनाश चलता रहता है, कभी दिन में कभी रात में।
O you who wield that mighty flash of fire, O Father Zeus, with your lightning blast, let Ares be destroyed. O you, अरे तुम, हु जो कि वील्ड माने प्रयोग करते हो, that mighty flash वो जो ताकतवर चमक है, ऑफ फायर आवाज की, यानी जो थंडर लाइटनिंग है वो जियूस के पास है, तो वो जो तुम्हारी थंडर है और जो ताकतवर बिजली की कड़क है, ओ फादर जियूस, अरे पिता जियूस, विद your lightning अपनी उस कड़क से, बिजली की चमक से, ब्लास्ट माने बर्बाद कर दो, खत्म कर दो, let Ares be destroyed, Ares को खत्म कर दो। यानी एरिस भी तो उसी का बेटा है, लेकिन इस तरीके का है नालायक, तो तुम उसको खत्म कर दो, वो उसने हमें परेशान किया हुआ है, तुम हमारे भी तो पिता हो, तो तुम्हारे एक बच्चे को दूसरा बच्चा परेशान कर रहा है तो उसका दंड देना वो भी तो तुम्हारा काम है, तो उसको नष्ट कर दो, उसको खत्म कर दो। O Lycian god, how I wish those arrows from the golden string of your bent bow with their all conquering force would wing out to champion us against our enemy. O Lycian Lord, अरे लिसियन लॉर्ड यानी लिसियन स्वामी, ये लिसियन एक एपिथेट है जिसका मतलब होता है वुल्फ यानी भेड़िया। तो ये जो टाइटल है यूज़ किया जाता है अपोलो के लिए, और उसको माना जाता है कि अपोलो भेड़ियों से भेड़ों को बचाता है, यानी जो फ्लॉक्स हैं, जानवरों के झुंड हैं, उनको भेड़ियों से बचाता है, तो उसको लीसियन कहा जाता है। किलर ऑफ वुल्व्स आप कह सकते हैं, पैटर्न ऑफ फ्लॉक्स उसको कहा जाता है। तो ओ लीसियन लॉर्ड, तो अरे झुंडों को बचाने वाले, भेड़ों को भेड़ियों से बचाने वाले देवता, how I wish, मैं कितनी गुजारिश करता हूँ, इच्छा करता हूँ, those arrows कि वो तीर from the golden string of your bent bow, यानी तुम्हारा जो गोल्डन माने सुनहरी स्ट्रिंग माने धागा जो डोरी होती है, ऑफ your bent माने झुके हुए, बो माने धनुष से, तो धनुष में डोरी होती है और डोरी के साथ जब खींचा जाता है तभी तो तीर चलते हैं, तो वो जो तीर तुम्हारे सुनहरी डोरी से निकले हैं, तुम्हारे धनुष से, तुम्हारे झुके हुए धनुष से, with all their conquering force, with their अपनी ऑल कंकरिंग यानी कंकर माने जीतना होता है, फोर्स माने ताकत, तो सभी को जीतने वाली ताकत के साथ वो जो तीर हैं वो आए, वुड विंग आउट यानी वो तीर उड़कर आए तुम्हारे, टू चैंपियन अस, चैंपियन माने uh, हमें विजयी बनाएं, हमें जिताएं, अगेंस्ट आर एनिमी हमारे दुश्मन से। तो यहाँ दुश्मन कौन है? वो प्लेग है जो महामारी फैली हुई है। तो तुम्हारे वो तीर, तुम्हारे सुनहरी धनुष से निकल कर आए और हमारी मदद करें, हमें हमारे दुश्मन के खिलाफ जिताएँ। एंड I pray, और मैं इल्तिजा करता हूँ, गुजारिश करता हूँ, किस चीज़ की प्रार्थना करता हूँ, for those blazing fires, blazing माने जलती हुई, फायर्स आग के लिए, ऑफ आर्टेमिस, आर्टेमिस की। तो आर्टेमिस अभी बताया था कि ये जो देवी है एथेना की बहन है, तो उसकी जो जलती हुई आग है वो भी शिकार की शौकीन है, गॉडेस ऑफ हंट है। With which she races through, तो अपनी उस आग से जलते हुए तीरों के साथ वो रेसेस थ्रू माने घूमती फिरती है, दौड़ती रहती है, द लीसियन हिल्स, उन पहाड़ियों पर, यानी जहाँ भेड़ें और भेड़िए रहते हैं और भेड़ियों से भेड़ों को ईश्वर बचाता है, तो उन लीसियन पहाड़ियों पर वो घूमती रहती है, शिकार करती रहती है। I call the God, तो वो उन सबको बुला रहा है, सबका आह्वान करा है, वो सारे देवी देवता अपने तीर और वो जो धनुष हैं वो लेकर आए। I call the God, मैं पुकारता हूँ उस देवता को, who binds his hair with gold, जो अपने बालों को <clears throat> सोने से बांधता है, यानी सूर्य देवता है, उसकी किरणें सोने जैसी होती हैं, तो ऐसा लगता है जैसे कि उसके सोने के बाल हों। The one whose name our country shares, वो देवता जिसका नाम हमारा देश बांटता है, यानी आ, हमारे देश के साथ जिसका नाम जुड़ा हुआ है। The one to whom Maenads shout their cries, वो देवता जिसके लिए मिनार्ट्स जो कि उस देवता की पूजा करते हैं, जो पुजारी हैं, शाउट चिल्लाते हैं, there cries यानी जोर जोर से चिल्लाकर उसका आह्वान करते हैं, उसकी पूजा करते हैं। वैसे यहाँ पर जो रेफरेंस है वो डियोनिसस के लिए रेफरेंस है। डियोनिसस जो कि शराब का देवता है, जिसका कि रोमन इक्विवेलेंट बेकस है, यानी अगर रोमन गॉड ऑफ वाइन की बात करेंगे तो बेकस होगा और ग्रीक गॉड ऑफ वाइन की बात करेंगे तो डियोनिसस होगा, और उसके जो फॉलोअर्स हैं वो मिनार्स कहलाते हैं, है ना। तो यहाँ उसका आह्वान भी हो रहा है। Dionysus with his radiant face, तो जो दारू पीते हैं लोग उनको देखा होगा <clears throat> उनका चेहरा लाल हो जाता है, तो डियोनिसस अपने चमकते हुए चेहरे के साथ, तो डियोनिसस का यहाँ आह्वान कर रहा है वो, may he come to us, वो हमारे पास आए, with his flaming torch light, अपनी जलती हुई टॉर्च लाइट मशाल के साथ। Are R L I, L I माने जो समर्थक होता है, संरक्षक होता है, साथी होता है, दोस्त होता है, वो हमारा दोस्त बने, साथी बने, अगेंस्ट खिलाफ, एरीज, एरीज के खिलाफ। तो एरीज जैसा मैंने आपको बताया, माना जाता है कि सारी महामारियाँ फैलाता है, दुष्ट प्रकृति का है, है तो ज्यूस का ही बेटा ये भी, लेकिन नालायक बेटा है।
तो उसके खिलाफ हमारा एलाई बने, साथी बने डियोनीसस भी आकर। A god dishonoured among gods, तो ये एक ऐसा गॉड है, ऐसा देवता है डिसऑनर्ड, जो बेइज्जत किया जाता है, जिसकी कोई इज्जत नहीं है, अमंग गॉड्स, देवताओं के बीच में, क्योंकि ये सबके साथ बुरा करता है एरीज, तो इसकी कहीं कोई इज्जत नहीं होती है, तो उसके खिलाफ हमारा साथ दे आकर डियोनीसस। और अब यहाँ से फ़र्स्ट एपिसोड शुरू होता है। Enter Oedipus from the palace. Oedipus महल से प्रवेश करता है। यहाँ दिया नहीं गया है, लेकिन यहाँ पर टाइटल आएगा फ़र्स्ट एपिसोड। तो पहले Prologue था, फिर Parodos था, और ये शुरू होता है फ़र्स्ट एपिसोड। क्या कह रहा है एडिपस, देखते हैं। Oedipus, you pray, but if you listen now to me, you will get your wish. You pray, आप प्रार्थना कर रहे हो, लेकिन अगर आप अब मेरी बात सुनेंगे, you will get your wish, तो आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी। Hear what I have to say, hear सुनिए, what I have to say, जो मुझे कहना है, जो मैं कह रहा हूँ वो सुनिए। And treat your own disease, और अपनी बीमारी का खुद इलाज करिए। Then you may hope to find relief from your distress. Then तभी, you may hope, आप उम्मीद कर सकते हो, टू फाइंड रिलीफ, राहत पाने की, फ्रॉम your distress, अपनी परेशानियों से। I speak, मैं बोल रहा हूं, एज वन, एक ऐसे व्यक्ति के रूप में, who is a stranger, जो कि अजनबी है, टू the story, कहानी से, क्योंकि इडिपस तो बाहर से आया था, थीब्स का रहने वाला तो है नहीं। A stranger to the crime, <coughs> मैं एक अजनबी हूं उस अपराध से, यानी मुझे पता ही नहीं कि वो अपराध किसने किया था, आप लोग तो यहाँ के रहने वाले हो। If I alone were tracking down this act, if अगर I alone, मैं अकेला, वर ट्रैकिंग डाउन यानी तलाश कर रहा होता, this uh, act, इस कार्य को, I would not get far without a single clue, तो बिना एक भी क्लू पाए मैं ज्यादा दूर तक नहीं जा सकता था। पता अगर मैं लगाना शुरू करूं इस काम, इस अपराध के बारे में, तो एक क्लू के बिना मैं आगे तक नहीं जा सकता। बट एज थिंग्स स्टैंड, लेकिन जैसा कि चीजें हुई हैं, फॉर it was, क्योंकि ये हुआ था आफ्टर the event, उस घटना के बाद, किस घटना के बाद, लियास की हत्या के बाद, that I became a citizen of Thebes, कि मैं थीब्स का एक नागरिक बना। I now proclaim, मैं अब दावा करता हूं, the following to all of you Cadmeans, यानी मैं ये प्रोक्लेम यहाँ घोषणा करता हूं, ये घोषणा करता हूं टू ऑल, यानी आप सभी जो कैडमियंस हो, यानी कैडमस की औलादो, मैं तुम सबके सामने ये घोषणा करता हूं, who ever among you, आप लोगों के बीच में से जो कोई भी नोज, जानता है, the man it was, जो आदमी था, कौन आदमी, लियास का हत्यारा, Who murdered Laius, जिसने लियास की हत्या की। तुम में से जो कोई भी उस आदमी को जानता है जो लियास का हत्यारा था, देखिए फिर आयरनी चल रही है, कितनी जबरदस्त आयरनी है, क्योंकि लियास का हत्यारा वो खुद है और उसके लिए क्या दंड भयानक वो घोषणा कर रहा है, क्या जबरदस्त उसको सजा दी जाएगी लियास के हत्यारे को, वो सुनिए आप। Who murdered Laius son of Labdacus, ये जरूर याद रखिए, लियास किसका बेटा था? लेबडेकस का राजा था, ये लेबडेकस का बेटा था। ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में बहुत पूछे जाते हैं ये नाम, इनको याद करना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन क्या करें, मजबूरी है, आपको करना ही पड़ेगा। तो son of Labdacus, I order him, मैं उसको ये हुक्म देता हूं, to reveal it all to me, कि वो सब कुछ मुझे बता दे अगर उसको पता है। And if the killer is afraid, और अगर हत्यारा डर रहा है, I tell him, तो मैं उस हत्यारे को बता दूं, टू अवॉइड द डेंजर, कि अवॉइड करे, वो बच जाएगा द डेंजर, खतरे से, ऑफ द मेजर चार्ज, जो मुख्य आरोप है उसके ऊपर, उस खतरे से वो बच जाएगा, by speaking out against himself, वो खुद ही आकर अपने खिलाफ बोल दे, बता दे कि भाई मैंने हत्या की थी लियास की, आके बता दे तो वो खतरे से बच जाएगा। इफ सो, अगर वो ऐसा करता है, he will be sent out, उसको बाहर भेज दिया जाएगा, फ्रॉम दिस लैंड, इस देश से, थीब्स से, इस जमीन से, अनहर्ट, बिना कोई चोट पहुंचाए, एंड अंडरगो, और वो झेलेगा, नो फर्दर पनिशमेंट, और आगे कोई दंड नहीं झेलेगा, और कोई सजा उसको नहीं दी जाएगी, सिर्फ यहां से निकाल दिया जाएगा, वो आके खुद ही बता दे। If someone knows the killer is a stranger, अगर कोई ये जानता है कि हत्यारा अजनबी है, फ्रॉम सम अदर स्टेट, किसी दूसरे राज्य से है, let him not stay mute, तो वो आदमी शांत ना रहे, म्यूट माने चुप, चुप ना रहे अगर किसी को पता है।
पूरे दिन हो गए, खत्म नहीं हुए तो कुछ
As well as a reward, यानी एज वेल एज माने साथ ही, अ रिवॉर्ड एक इनाम के, इनाम के साथ साथ, he will earn my thanks, वो मेरा शुक्रिया भी कमाएगा, मैं उसको धन्यवाद भी दूंगा। क्या कह रहे?
पूरे दिन हो गए, खत्म क्यों नहीं कर रहे थे?
ये खत्म नहीं होगा, अभी तो शुरू हुआ है भाई।
शुरू हुआ है सवेरे से चल रही है हमारे गाँव में होटल पंचायत परसों आएंगे हम।
हाँ, but if he remains quiet, लेकिन अगर वो शांत रह, देखा बच्चों कैसे आप लोगों के इस ड्रामे के बीच में ड्रामा होता है, लोग मुझे वीडियो नहीं बनाने देते हैं, अब आप सोच लो आप लोगों की खातिर क्या बर्दाश्त कर रही हूं मैं। चलो आगे बढ़ते हैं। But if he remains quiet, लेकिन अगर वो शांत रहता है, if anyone through fear hides himself और a friend of his, लेकिन अगर वो शांत रहता है, इफ एनीवन, अगर कोई थ्रू फियर, डर से, हाइड्स हिमसेल्फ, अपने आप को छिपाता है, और अ फ्रेंड ऑफ हिज, या अपने दोस्त को छिपाता है, अगेंस्ट माय ऑर्डर्स, मेरे हुक्म के खिलाफ, here's what I shall do, तो फिर ये है जो मैं करूँगा। So listen to my words, इसलिए मेरे अल्फाजों को, मेरे शब्दों को सुनो। फॉर I decree, क्योंकि मैं ये आदेश देता हूँ, that no one in this land, के कोई भी बंदा इस धरती पर, इन विच आई रूल, जिस पर कि मैं राज कर रहा हूँ, एज योर ओन किंग, आपके राजा के रूप में, shall give that killer shelter, कोई भी उस हत्यारे को शरण नहीं देगा, और टॉक टू हिम, उसे बात नहीं करेगा, हुएवर ही मे बी, जो कोई भी वो हो, और act in concert with him, या उससे मिलकर काम नहीं करेगा, ड्यूरिंग प्रेयर्स, यानी प्रार्थनाओं के दौरान, पूजा जब की जाती है देवताओं की, उस वक्त कोई भी उससे मिलकर नहीं चलेगा, उसके साथ मिलकर काम नहीं करेगा, और सेक्रीफाइस, या जो बलि दी जाती है देवताओं को, वहाँ भी उसके साथ नहीं रहेगा, और शेयरिंग लस्ट्रल वाटर, और जो पवित्र पानी, शुद्ध पानी जो दिया जाता है, हमारे यहाँ भी जल छिड़का जाता है ना, जिसमें गंगा जल मिला हुआ था, होता है पवित्र पानी, तो उस शुद्ध जल को उसके साथ कोई नहीं बांटेगा। Ban him from your homes, उस पर बैन लगा दो। अब देखिए ये सारे जो घोषणाएँ कर रहा है अपने लिए ही तो कर रहा है, क्योंकि वो लियास का हत्यारा है, लेकिन उसे पता ही नहीं कि ये जितना जो कुछ बोल रहा है वो सब उसी के ऊपर लागू होने वाला है। Ban him from your homes, उसको अपने घरों से बाहर कर दो, बैन लगा दो उस पर, घर में ना घुसे। एवरी वन ऑफ यू, आप में से हर कोई, for he is our pollution, क्योंकि वही है जो हमारा पॉल्यूशन है, जो हमारे ऊपर बदनुमा दाग है, हमारा प्रदूषण है। As the Pythian god in this I am acting as an ally of the god and also of the dead Laius. यहाँ एक लाइन गायब है, एज द पिथियन गॉड, जैसा कि पिथियन गॉड ने, मैंने आपको बताया था क्योंकि उसने पाइथन को मारा था तो देवता को पिथियन गॉड कहा जाता है, तो जैसा कि पिथियन गॉड ने हैज रिवील्ड टू मी, यहाँ एक लाइन आएगी, हैज रिवील्ड टू मी यानी अभी अभी जाहिर किया है, जस्ट now, ऐसा करके एक लाइन है। इन डूइंग दिस, ऐसा करने में, in this I am acting an ally, तो ऐसा करने में I am acting, मैं काम कर रहा हूँ एज एन एलाई, एक साथी के रूप में, ऑफ द गॉड, उस देवता के, and also of the dead Laius, और मरे हुए लियास के साथी के रूप में। अच्छा, यहाँ तो मैंने ऊपर ही नहीं किया, इसको स्क्रॉल नहीं किया, तो यहाँ पर एक लाइन गायब है।
Pythian god has just revealed to me और ऐसा करने में मैं देवता के साथी के रूप में कार्य कर रहा हूँ और मरे हुए लियास के साथी के रूप में भी काम कर रहा हूँ। एंड I pray और मैं प्रार्थना करता हूँ whoever the man is who did this crime कि जो कोई भी वो बंदा है जिसने ये अपराध किया है one unknown person acting on his own कोई अज्ञात आदमी है जिसने अपने आप से ये काम किया है। अब देखिए वो खुद भी अननोन पर्सन है और स्ट्रेंजर है, नया है और उसने ही ये काम किया है तो लगातार ड्रामेटिक आयरनी यहाँ चल रही है। और विद कंपेनियंस या फिर अपने साथियों के साथ किया है। The worst of agonies will wear out his wretched life तो देखिए the worst of agonies यानी सबसे बुरे दुख, कष्ट, परेशानियाँ will wear out यानी उसको सहन करने पड़ेंगे, टूट पड़ेंगे his wretched life उसके बेचारे जीवन पर, उसके दरिद्र जीवन पर इतना उसका जीना हराम कर दूँगा मैं कि वो मतलब अपने जीवन पर रोएगा, अपने पैदा होने पर रोएगा, ऐसा ज़िंदगी उसकी मौत से बुरी कर दूँगा। मतलब कहने का मतलब ये अगर डायलॉग हिंदी फ़िल्मों के मारे जाएँ तो उसकी ज़िंदगी को मौत से बदतर कर दूँगा। तो अब देखिए, फिर ड्रामेटिक आयरनी किसकी ज़िंदगी को मौत से बदतर कर रहा है, किसकी ज़िंदगी को रेचेड लाइफ बोल रहा है, दुर्दशा बना दूँगा, है ना, रेचेड लाइफ कर दूँगा तो अपनी ही कर रहा है ना। I pray to, मैं ये भी प्रार्थना करता हूँ that if he should come become an honoured guest, कि अगर वो सम्मानित मेहमान बनेगा, इज्जतदार, ऑनर्ड सम, इज्जतदार सम्मानित गेस्ट मेहमान, इन my own home, मेरे खुद के घर में, एंड विद my knowledge, और मुझे ये पता भी चल जाए कि वो मेरे घर में गेस्ट है, I may suffer all those things, तो मैं खुद भी वो सारे कष्ट भोगूँगा। I have just called down upon the killers, जो मैंने अभी घोषणा की है उन हत्यारों को देने की, तो जो सजा मैं उन हत्यारों को देने के लिए बोल रहा हूं वो सजा मैं खुद भी भोगूँगा अगर वो हत्यारा मेरे घर पर मेहमान बना और मुझे इसकी जानकारी हुई। And I urge you now, और अब मैं आपसे कहता हूं, टू मेक श्योर, और कि ये सुनिश्चित किया जाए, ऑल these orders, कि ये सारे हुक्म, ये सारे फरमान टेक इफेक्ट, पूरे किए जाएं, जो मैंने हुक्म दिए हैं, मेरी जो आज्ञा है उनका पालन किया जाए। फॉर my सेक, मेरी खातिर, for the sake of the god, देवताओं की खातिर, and for our barren godless ruined land, और हमारी जो बंजर, देवताओं के विहीन, भगवान से विहीन, रुइंड, बर्बाद धरती है, है ना भाई, जिसके ऊपर भगवान का साया हो वो कैसे बंजर हो सकती है, तो इस, इसलिए उसको गॉडलेस कहा है, जमीन को बर्बाद हो रही है, तो उसकी खातिर ये किया जाए।
फॉर इन दिस मैटर, क्योंकि इस मामले में even if a god were not urging us, अगर एक देवता भी हमसे ना कह रहा होता, it would not be right, ये ठीक नहीं होता, फॉर you, आपके लिए, to simply leave things as they are, चीज़ों को छोड़ देना जैसी कि वो हैं, इग्नोर कर देना, and not to purify the murder of a man, और जो एक मनुष्य की हत्या हुई है उसको प्यूरिफाई ना करना, यानी, अ, उसके लिए हत्यारे को दंड ना देना, अ, उसका बदला ना लेना, है ना, वो आप लोगों के लिए उचित ना होता अगर देवता ना भी कहते। Who was so noble and who was, uh, your king, और वो इंसान भी कैसा जिसकी हत्या हुई है, सो नोबल, इतना महान था, इतना अच्छा राजा था, and who was your king, आपका राजा भी था, एक इंसान के रूप में भी बेहतरीन इंसान था और आपका राजा भी था। You should have looked into it, आप लोगों को इस मामले में देखना चाहिए था। But now I possess the ruling power, अब क्योंकि शासन की शक्ति, राज शक्ति मेरे पास है, which Laius held in earlier days, जो कि पहले पुराने दिनों में लियास के पास थी। लियास यहाँ का राजा हुआ करता था, लेकिन अब राज, अ, शक्ति मेरे पास है। I have his bed and wife, मेरे उसका जो बिस्तर था, उसकी जो पत्नी थी, अब मेरी पत्नी है, क्योंकि लियास की विधवा से उसने शादी की है। She would have born his children, उसने उसके बच्चे पैदा किए होते, लियास के बच्चे पैदा किए होते। If his hopes to have a son, अगर उसकी उम्मीदें एक बेटा प्राप्त करने की, क्योंकि राजा हो या प्रजा हो सभी बेटा प्राप्त करना चाहते हैं, खासकर राजा, क्योंकि उनके राजकाज को संभालने के लिए एक बेटा चाहिए, राजकुमार चाहिए। तो अगर उसकी उम्मीदें पूरी हुई होती एक बेटा प्राप्त करने की, हैड नॉट बीन डिसअपॉइंटेड, और उसकी वो उम्मीदें डिसअपॉइंटेड नहीं हुई होती, यानी, अ, बेकार न गई होती, उसने भी उम्मीद तो की होगी ना एक बेटा प्राप्त करने की, लेकिन अगर वो ना हुई होती, children from a common mother might have linked Laius to myself. तो जो एक कॉमन मदर यानी जोकास्टा कॉमन मदर हुई, और लियास के बेटे और मेरे बच्चे, लियास के बच्चे और मेरे बच्चे, वो क्या होते हैं, children from a common mother. तो माँ एक ही होती, बाप अलग-अलग होते। तो माइट हैव लिंक्ड, उन्होंने जोड़ दिया होता उन बच्चों ने, लियास एंड माई सेल्फ, मुझको और लियास को। तो अभी मेरा और लियास का कोई रिश्ता है नहीं, क्योंकि ऐसे कोई बच्चे हैं ही नहीं, लियास का तो कोई बच्चा है ही नहीं। But as it turned out, अब लेकिन जैसा कि ये हुआ, fate swooped down on to his head, यानी भाग्य ने, भाग्य उसके ऊपर टूट पड़ा।
सो now इसलिए अब I will fight on his behalf मैं उसकी तरफ से लड़ूँगा। As if this matter concerned my own father जैसे कि ये मामला मेरे खुद के बाप का ही मामला हो, है ना, जैसे मेरे ही बाप की हत्या हुई हो, मैं इस तरीके से इस मामले में लड़ूँगा। देखिए जबरदस्त ड्रामेटिक आयरनी है, मैं ऐसे लड़ूँगा जैसे मेरे बाप की ही हत्या हुई हो और उसके बाप की ही हत्या हुई है। एंड I will strive, और मैं कोशिश करूँगा टू do everything, हर चीज करने की, I can, जो मैं कर सकता हूँ, टू फाइंड हिम, उसको ढूँढने की, the man, उस आदमी को ढूँढने की, who spilled his blood, जिसने उसका खून बिखेरा, एंड दस एवेंज, और इस प्रकार बदला लूँगा, the son of Labdacus, Labdacus और पोलीडोरस, इन दोनों का बेटा, लेब्डेकस और पोलीडोरस का बेटा लियास, उसका, उसकी मौत का मैं बदला लूँगा। ऑफ कैडमस, कैडमस का बदला लूँगा क्योंकि कैडमस ही सबका कॉमन एंसेस्टर है, तो कैडमस का बदला लूँगा। एंड एगेनोर फ्रॉम ओल्ड टाइम्स, और प्राचीन काल के ये जो पूर्वज हैं कैडमस, एगेनोर, इनका मैं बदला लूँगा। As for those who do not follow what I urge, और जहाँ तक उन लोगों का सवाल है जो मेरी इस आज्ञा का पालन नहीं करेंगे, I pray the gods send them no fertile land, मैं प्रार्थना करता हूँ कि ईश्वर उनको बिल्कुल भी उपजाऊ जमीन ना दे, उनके कभी फसलें पैदा ना हों, क्योंकि प्राचीन काल से खेती ही मुख्य साधन रहा है जीविका का, तो वहाँ भी, अ, जीने का जो मुख्य साधन था वो खेती था, और अगर फर्टाइल लैंड ही नहीं होगी तो कैसे जी पाएगा कोई बंदा, तो इसलिए यही श्राप दिया जाता है। No, uh, nor any children in their women's wombs, और उनकी महिलाओं के गर्भ से बच्चे भी पैदा ना हो, उनके आगे जनरेशन आगे ही ना बढ़े। मे दे ऑल पेरिश, वो सब बर्बाद हो जाएँ, नष्ट हो जाएँ, इन आर प्रेजेंट फेट, जो हमारा वर्तमान भाग्य चल रहा है, यानी इस वक्त जो महामारी फैली हुई है उसी महामारी से मर जाएँ। और one more hated hateful still, या फिर इससे भी ज्यादा भयानक बीमारी उनको हो जाए और उससे मर जाएँ। टू you others, और तुम बाकी जो लोग हो, यू कैडमियंस, आप लोग जो कैडमियंस हो, हु सपोर्ट my efforts, जो मेरे प्रयासों में मेरी मदद कर रहे हो, may justice our ally and all the gods attend on us with kindness all our days. तो ईश्वर करे कि हमें न्याय मिले और सारे जो देवी देवता हैं वो हमारा साथ दें, हमारे ऊपर दया करें आने वाले दिनों में।
अब कोरस लीडर क्या कहता है? Chorus leader, my lord since you extend your oath to me, अब मेरे स्वामी क्योंकि आपने अपनी कसम, अपनी शपथ मेरी ओर बढ़ाई है, I will say this, तो मैं ये कहूँगा, I am not the murderer, क्योंकि कि भाई मैं हत्यारा नहीं हूँ। Nor can I tell you who the killer is, और ना ही मैं आपको ये बता सकता हूँ कि हत्यारा कौन है। भाई मेरे सामने आप बोल रहे हो ये बात, तो ना मैं हत्यारा हूँ ना मुझे हत्यारे के बारे में मालूम है। As for what you are seeking, और जहाँ तक जो आप तलाश कर रहे हो, it's for Apollo, तो ये अपोलो पर निर्भर है। Who launch this search, जिसने शुरुआत की है इस खोज की। टू स्टेट, ये बताना, who did it, कि ये किया किसने, किसने हत्या की, ये तो अपोलो ही बताएगा, क्योंकि उसी ने शुरुआत की है, उसी ने ऑरेकल किया है, भविष्यवाणी दी है। Oedipus, that is well said, ये तो तुमने खूब बात कही। But no man has power, लेकिन किसी भी मनुष्य में ये ताकत तो है नहीं, टू फोर्स द गॉड्स, कि वो देवताओं को मजबूर कर सके, to speak against their will, कि वो अपनी इच्छा के खिलाफ बोलें, उनका मन होगा तो बोलेंगे, नहीं होगा तो नहीं बोलेंगे। Chorus leader, may I then suggest, तो फिर मैं ये सुझाव दे सकता हूँ क्या, what seems to me the next best course of action, यानी जो मुझे अगला सबसे अच्छा कदम दिखता है कार्य करने का, क्या वो मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूँ? Oedipus, you may indeed, बिल्कुल कर सकते हो। And if there is a third course, और अगर कोई तीसरा रास्ता है टू भी, don't hesitate to let me know, तो भाई झिझकना मत मुझे बताने से, है ना। क्या अब कोरस लीडर क्या कहता है? आर लॉर्ड टियरसियास, हमारा एक स्वामी है टियरसियास, I know, मैं जानता हूँ, कैन सी इनटू थिंग्स, वो चीजों को देख सकता है, लाइक लॉर्ड अपोलो, स्वामी अपोलो की तरह, जैसे अपोलो देवता को भूत भविष्य वर्तमान सब कुछ मालूम है, वैसे ही टियरसियास जो कि भविष्यवक्ता है उसको सब कुछ मालूम है। From him my king, a man investigating this might well find out clear details of the crime. From him उससे, यानी कि टियरसियास से, माई किंग मेरे राजा, अ मैन कोई भी आदमी, इन्वेस्टिगेटिंग जो कि अन्वेषण कर रहा हो, खोज कर रहा हो, दिस इस चीज, इस मामले में, माइट वेल फाइंड आउट, तो वो आराम से पता लगा सकता है, क्लियर डिटेल्स, स्पष्ट डिटेल्स पता लगा सकता है, ऑफ the crime, इस अपराध की, कि ये अपराध किसने किया, क्यों किया, कैसे किया, पता लगा सकता है। Oedipus, I have taken care of that, हाँ मैंने भी इसका ख्याल रखा है। It's not something I could overlook, ये कोई ऐसी चीज नहीं है जिसकी मैं अनदेखी कर सकता था, यानी मुझे भी मालूम है टियरसियास के बारे में और मैं इसकी अनदेखी बिल्कुल नहीं कर सकता। एट क्रियोन्स अर्जिंग, क्रियोन के कहने पर, I have dispatched, मैंने भेजे हैं टू मैसेंजर्स, दो दूत, टू हिम, उसके पास। एंड हैव बीन वंडरिंग, और मैं ये सोच रहा हूँ फॉर सम टाइम नाउ, कुछ समय से, why he has not come, कि वो अभी तक आया क्यों नहीं है। Chorus leader, apart from that, इसके अलावा देयर आर र्यूमर्स, ये अफवाहें भी हैं, बट इनकंक्लूसिव वंस, लेकिन इन अफवाहों का कोई आधार नहीं है। इनकंक्लूसिव माने उनका कोई निष्कर्ष नहीं निकल रहा। From a long time ago, लंबे समय से, लंबे समय से कुछ अफवाहें फैली हुई हैं लेकिन उनका कोई मतलब नहीं निकल रहा है। Oedipus, what kind of rumours, किस तरीके की अफवाहें हैं भाई? I am looking into every story, मैं तो हर कहानी को देख रहा हूँ, हर तरफ से हर पहलू को देख रहा हूँ, क्या अफवाहें हैं? Chorus leader, it was said, ये कहा जाता था, that Laius was killed by certain travellers, कि लियास की हत्या कुछ यात्रियों के द्वारा की गई थी। Chorus, yes I heard as much, हाँ मैंने भी ऐसा सुना है। But no one has seen the one who did it, लेकिन जिसने हत्या की लियास की उसको किसी ने देखा नहीं है। कोरस लीडर, वेल ठीक है, if the killer has any fears, once he hears your curse on him, he will not hold back for they are serious. If the killer has any fears, अगर हत्यारे को कोई डर है, once he hears your curse on him, अगर एक बार वो आपका श्राप सुन लेगा जो आपने उसके लिए निर्धारित किया है, he will not hold back, तो वो छुपकर नहीं रहेगा, वो पीछे नहीं रहेगा, फॉर they are serious, क्योंकि वो जो श्राप है बड़ा गंभीर है जो कुछ आपने आज्ञा दी है। Oedipus, when a man has no fear of doing the act, he is not afraid of words. तो बड़ी जबरदस्त बात का है इडिपस कि जब किसी इंसान को वो काम करने में ही डर नहीं लगा तो उसको शब्दों से क्यों डर लगेगा? यानी हत्या करने से जो बंदा नहीं डरा, लियास की, राजा है लियास, और राजा की हत्या करने से जो बंदा नहीं डरा वो मेरे शब्दों से क्यों डरेगा? कोरस, नो, नहीं, not in the case where no one stands there to convict him, but at last Tiresias is being guided here. No, यानी कि वो नहीं डरेगा, नॉट इन द केस, ऐसे मामले में, वेयर, जबकि नो वन स्टैंड्स देयर, कोई भी नहीं है, आ, कोई भी नहीं खड़ा है, देयर टू कन्विक्ट हिम, उसका दोष सिद्ध करने के लिए, है ना, उसका दोष सिद्ध करने वाला कोई है नहीं कि इसने हत्या की है, क्योंकि कोई विटनेस ही नहीं, गवाह ही नहीं है, तो क्यों डरेगा भाई। But at last Tiresias is being guided here, लेकिन अंततः देखिए टियरसियास यहाँ आ गया है, गाइडेड हियर मतलब उसको लेकर कोई आया, क्योंकि वो अंधा है तो उसको गाइड की करके रास्ता दिखाता हुआ कोई आ रहा है। आर गॉड लाइक प्रोफेट, हमारा देवता समान भविष्यवक्ता, इन हुम ट्रुथ रिजाइड्स, जिसके अंदर सच रहता है।
More so than all in all other man यानी जितना सारे लोगों में मिलाकर, जितने भी बाकी के इंसान हैं, उन सब में जितना सच नहीं है, जितना अकेले इस टीआरसीआस के अंदर है, यानी उसको सारा सच पता है। Enter Tiresias led by a small boy और अब टियारसियास प्रवेश करता है और उसके आगे आगे एक छोटा लड़का चल रहा है, उसको रास्ता दिखाता हुआ। टियरसियास इडिपस अच्छा कहता है टियरसियास से, Tiresias you who understand all things तुम जो कि सारी चीजों को समझते हो what can be taught and what can not be spoken of जो बताई जा सकती हैं, सिखाई जा सकती हैं, या फिर जिनके बारे में नहीं बताया जा सकता, नहीं बोला जा सकता what goes on in heaven and here on the earth जो कुछ भी स्वर्ग में चल रहा है या यहाँ धरती पर चल रहा है you know तुम जानते हो। Although you can not see हालाँकि तुम अंधे हो, देख नहीं सकते। How sick our state is कि कितना बीमार है हमारा राज्य, ये तुम जानते हो, हालाँकि तुम देख नहीं सकते। एंड सो और इसीलिए we find you alone we find in you alone हम केवल तुम्हारे अंदर ही खोज रहे हैं, पा रहे हैं ग्रेट सीयर यानी एक बड़ा सीयर माने भविष्य देख, देखने वाला दृष्टा आर शील्ड हमारा रक्षक एंड सेवियर वही हमको बचाने वाला, हमारी हिफाजत करने वाला। For Phoebus Apollo in case you have not heard the news has sent us an answer to our question for क्योंकि फीबस अपोलो ने, यानी जो सूर्य देवता है अपोलो, उसने इन केस यदि you have not heard तुमने नहीं सुनी है the news खबर तो मैं तुमको बता दूँ हैज सेंट अस उसने हमारे पास भेजा है एन आंसर एक जवाब टू our question हमारे सवाल का। The only cure एकमात्र इलाज है फॉर this infecting pestilence ये जो संक्रमण फैलाने वाली बीमारी है, महामारी फैली हुई है is to find the man who murdered Laius और अपोलो ने यह कहा है कि जो इलाज है, वो उस आदमी को ढूंढना है जिसने लियास की हत्या की थी। एंड किल देम और उन लोगों को मार डालना, उन लोगों को ढूंढना लियास के हत्यारों को और उनको मार डालना, और एल्स एक्सपेल देम या फिर उनको बाहर निकाल देना, वनवास दे देना, देश निकाला दे देना फ्रॉम this land इस धरती से एज एग्जाइल्स जैसे कि देश निकाला, वनवास दिया जाता है।
सो, इसलिए do not with hold हमसे मत छिपाओ फ्रॉम अस your prophecies अपनी भविष्यवाणी। From voices of the birds और बाय सम अदर मीन्स तो जो भविष्यवाणियाँ होती थी ये कैसे पहचानते थे कि भविष्य में क्या होता है आ, क्या होने वाला है? यानी चिड़ियों की आवाज़ों को सुनकर या कोई दूसरे और शगुन अपशकुन। तो इनके जो माध्यम है जो मीडियम है इनका भविष्यवाणी करने का वो चिड़ियों की बोली या फिर किस तरीके की हवा चल रही है किस तरीके की आवाज़ें आ रही हैं किस तरीके के शकुन अपशकुन हो रहे हैं उससे वो भविष्यवाणी करते थे। तो हमें पता लगाकर बताओ किसी भी तरीके से। Save this city and yourself अपने आप को और इस शहर को दोनों को बचा लो। रेस्क्यू मी मुझे बचा लो। डिलीवर अस हम सबको बचा लो। From all pollution by the dead ये जो सारा प्रदूषण हो रहा है मरे हुए लोगों के द्वारा, लाशों के द्वारा, उससे बचा लो। We are in your hands हम तुम्हारे हाथों में हैं। For a mortal man the finest labour he can do is help with all his power other human beings. For क्योंकि अ मॉर्टल मैन एक नश्वर इंसान, ये बहुत अच्छी लाइंस हैं एक्सप्लेनेशन के लिए भी आती हैं। The finest labour यानी एक नश्वर इंसान के लिए जो सबसे अच्छी लेबर है, जो सबसे अच्छा काम है he can do जो वो कर सकता है इस दुनिया में, वो क्या है? Is help कि वो मदद करे विद ऑल his power अपनी पूरी सामर्थ्य से, अपनी पूरी शक्ति से, ताकत से अदर ह्यूमन बींग्स दूसरे इंसानों की। तो अपनी पूरी ताकत से आप दूसरे इंसानों की मदद करें, यही एक मनुष्य के लिए सबसे अच्छा काम है इस दुनिया में। अब देखिए टीयरसियास क्या कहता है। Alas alas, hi hi, how dreadful it can be, कितना भयानक ये हो सकता है। टू हैव विजडम, बुद्धिमानी रखना, आपके अंदर ब्रेन है, आपके अंदर बुद्धिमानी है। When it brings no benefit, जब ये आपके लिए कोई फायदेमंद साबित ना हो रही हो। To the man possessing it, उस आदमी के लिए जिसके पास ये है, यानी बुद्धिमानी मेरे पास है, आभास मुझे है, ज्ञान मुझे है, नॉलेज मुझे है कि क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, लेकिन इससे मेरा कोई फायदा नहीं होने वाला है। This I knew, ये मैं जानता था। But it had slipped my mind, लेकिन ये बात मेरे दिमाग से ही निकल गई कि भाई बुद्धिमानी है और आपके किसी काम की नहीं है, तो वो आपके लिए कितना मुश्किल है, कितना भयानक है, ये मुझे आज तक समझ में नहीं आया।
अदरवाइज, अन्यथा, I would not have journeyed here, मैं यहाँ तक आता ही नहीं। अब जैसे ही टियरसियास आया है इडिपस के पास, टियरसियास सब कुछ जान गया कि इडिपस कौन है, कहाँ से आया है, क्या इसकी जन्म कुंडली है, और ये जो पूरा भयानक महामारी फैली हुई है क्यों फैली हुई है, इसकी वजह क्या है, सब कुछ उसको समझ में आ गया। और वो कह रहा है कि मैं ये बता नहीं सकता और काश मैं यहाँ तक आया ही नहीं होता। इडिपस, व्हाट इज रॉन्ग? क्या भाई, क्या गड़बड़ है, क्या बात है? You have come, तुम आए हो, बट सीम डिस्ट्रेस्ड, लेकिन परेशान दिख रहे हो। टियरसियास, let me go home, मुझे घर जाने दो। You must bear your burden, तुम अपना बोझ खुद ढो, खुद संभालो। टू द वेरी एंड, अंत तक। And I will carry mine, और मैं अपना बोझ ढोऊँगा, मैं अपना बोझ ढोऊँगा, तुम अपना बोझ ढो अंत तक। If you will agree with me, अगर तुम मुझसे सहमत हो। Oedipus, what you are saying is not customary, जो कुछ तुम कह रहे हो ये ठीक तो नहीं है। कस्टमरी मतलब, अ, परंपरागत, जैसा कि कहना चाहिए, अ, मैनर्स, अ, होते हैं, कहने का तरीका होता है, तो तुम जो कुछ कह रहे हो ये बात परंपरागत तो नहीं है, तर्कसम्मत तो नहीं है। And shows little love towards the city state which nurtured you, और इसमें बिल्कुल भी मोहब्बत दिखाई नहीं देती उस, अ, सिटी स्टेट की तरफ, उस राज्य की तरफ जिसने तुमको पाला पोसा है। नर्चर माने पालना पोसना। इफ यू डिनाई अस, अगर तुम हमें इनकार कर रहे हो, योर प्रोफेटिक वॉइस, अपनी भविष्यवाणी करने वाली आवाज को देने से, यानी तुम जानते हो भविष्यवाणी करना और तुम्हें पता है और तुम भविष्यवाणी करने से इनकार कर रहे हो, तो तुम भाई बड़े खुदगर्ज हो और बड़े नाशुक्रे हो। अ, इस शहर ने तुमको पाला पोसा है और तुम इसको बचाने के लिए भविष्यवाणी नहीं कर सकते, बता नहीं सकते कि कौन है हत्यारा। टियरसियास, I see your words are also out of place, मैं ये भी देख रहा हूं कि जो तुम्हारे शब्द हैं वो तर्क सम्मत नहीं है, तुम्हारे शब्द बिल्कुल अच्छे नहीं है, सही नहीं है। I do not speak for fear of doing the same, और मैं इसलिए नहीं ड-, बोल रहा हूं क्योंकि मुझे डर है कि मैं भी ऐसा ही करूंगा, अगर मैं बोलूंगा तो मेरे जो शब्द होंगे वो भी तर्क सम्मत नहीं होंगे, मतलब तुम्हारे शब्द मुझे चुभ रहे हैं और मैं जो बोलूंगा वो भी तुमको चुभेगा, इसलिए मैं नहीं बोल रहा हूं। Oedipus, if you know something, अगर तुम कुछ जानते हो, देन तो फिर बाय द गॉड्स, देवताओं की कसम, डू नॉट टर्न अवे, मुड़कर वापस मत जाओ। वी आर योर सप्लायंट्स, हम तुम्हारे फरियादी हैं। ऑल ऑफ अस, हम सभी। We bend our knees to you, हम तुम्हारे सामने घुटने टेक रहे हैं। एक राजा देखिए घुटने टेक रहा है, अब बेचारा जानता ही नहीं कि उसने किया क्या है।
Tiresias, you are all ignorant, तुम सभी अज्ञानी हो। I will not reveal, मैं बिल्कुल नहीं बताऊंगा। The troubling things, वो जो, अ, प-, परेशान करने वाली चीजें हैं, हलचल करने वाली चीजें हैं, तूफान पैदा करने वाली चीजें हैं, इनसाइड मी, मेरे अंदर। नॉर will I state, ना ही मैं बताऊंगा। They are your griefs as well, कि वो तुम्हारे भी दुख हैं, मेरे अंदर जो इस वक्त तूफान है वो तुम्हारा भी तूफान है, वो तुम्हारे भी कष्ट हैं, तुम्हारे भी दुख हैं, मैं उनको नहीं बताऊंगा। Oedipus, Oedipus, what are you saying, तुम कह क्या रहे हो? Do you know and will not say, तुम्हें मालूम है और तुम बताओगे नहीं। Do you intend, क्या तुम्हारा इरादा है टू बिट्रे मी, मुझे धोखा देने का, एंड डिस्ट्रॉय द सिटी, और इस शहर को बर्बाद करने का। Tiresias, I will cause neither me nor you distress, मैं ना तो खुद को और ना तुमको परेशानी में डालना चाहता हूं। Why do you vainly question me like this, तुम बेकार ही, वेनली बेकार ही क्वेश्चन सवाल कर रहे हो मुझसे, लाइक this, इस तरीके से तुम बेकार ही मुझसे ऐसे सवाल क्यों कर रहे हो भाई? मैं ना तुम्हें परेशान करना चाहता हूं ना खुद को परेशान करना चाहता हूं। You will not learn a thing from me, तुम मुझसे एक भी बात नहीं उगलवा पाओगे। Oedipus, you most disgraceful of disgraceful man, तुम सबसे ज्यादा बदतमीज से बदतमीज इंसान, बेगैरत से बेगैरत इंसान, बेइज्जत से बेइज्जत इंसान। You would move something made of stone to rage, यानी कोई चीज अगर पत्थर की भी बनी हो, समथिंग कोई चीज मेड ऑफ स्टोन पत्थर की भी बनी हो, तो रेज माने गुस्सा। तुम जो कर रहे हो ना उससे पत्थर की चीज को भी गुस्सा आ जाएगा। Will you not speak out, क्या तुम नहीं बोलोगे? Will your stubbornness never have an end, क्या तुम्हारी इस जिद का, तुम्हारी इस हठ का कोई अंत नहीं होगा? Tiresias, you blame my nature, तुम मेरे स्वभाव पर तुम, अ, दोष लगा रहे हो तुम मेरे ऊपर। But do not see the temper you possess, लेकिन तुम उस व्यवहार को नहीं देख रहे हो जो तुम्हारे पास है, यानी जो तुम मुझसे तो कह रहे हो कि मेरा व्यवहार खराब है, अपना व्यवहार नहीं देख रहे हो। Instead you are finding fault me, अपना व्यवहार देखे बिना तुम मेरे दोष गिना रहे हो मुझको। Oedipus, What man who listen to these words of yours would not be enraged? What man, कौन सा वो बंदा होगा, who listened, जो सुनेगा, ऑफ these words, इन अल्फाजों को, इन शब्दों को, ऑफ योर्स, तुम्हारे, वुड not be enraged, और फिर वो गुस्सा भी नहीं करेगा। You insult the city, तुम इस शहर की बेइज्जती कर रहे हो। Tiresias, yet events will still unfold, आने वाली घटनाएँ अपने आप खुलासा कर देंगी। अनफोल्ड माने खुलासा कर देंगी। For all my silence, for all my silence, मेरी पूरी खामोशी के बावजूद जो घटनाएँ घटने वाली हैं वो खुलासा कर देंगी। Oedipus, since they will come, अब सिंस क्योंकि they will come, वो घटनाएँ होनी ही हैं, you must inform us, तो भाई तुम ही हमको बता दो। अब तुम कह रहे हो कि आने वाली घटनाएँ खुद खुलासा कर देंगी, तो तुम ही बता दो ना। Tiresias, I will say nothing more, मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं बोलूँगा। फ्यूम ऑन अबाउट it, इसके बारे में सोचो या फिर इसके बारे में तुम गुस्सा करो। फ्यूम माने गुस्सा करना भी होता है, तो करो तुम गुस्सा। If you wish, अगर तुम चाहो, as fiercely as you can, जितने जोर से तुम्हें गुस्सा करना है करो, मुझे क्या फर्क पड़ रहा है। इडिपस, I will, हाँ मैं गुस्सा करूँगा, इन माई एंगर, और मेरे गुस्से में, I will not conceal, मैं बिल्कुल नहीं छिपाऊँगा, just what I make of this, वो चीज जो मेरी समझ में आ रही है, तुम्हारी इस खामोशी से जो बात मेरी समझ में आ रही है, मैं अब उसको नहीं छिपाऊँगा। मेरे दिमाग में ख्याल आ रहा है, क्या ख्याल आ रहा है? You should know, तुम्हें जानना चाहिए, जान लो तुम। I get the feeling, कि मुझे ऐसा आभास हो रहा है, you conspired, कि तुमने भी षड्यंत्र किया था, इन the act, इस काम में, किस काम में? लियास की हत्या के काम में, एंड प्लेड योर पार्ट, और तुमने भी भूमिका निभाई थी, as much as you could do, जितनी बड़ी भूमिका तुम निभा सकते थे उतनी बड़ी भूमिका तुमने भी निभाई थी लियास की हत्या करवाने में। Short of killing him with your own hands, यानी तुम अपने हाथों से तो उसकी हत्या कर नहीं सकते थे, अंधे हो तो, लेकिन तुमने अपनी भूमिका जरूर निभाई थी, तुम इस षड्यंत्र में शामिल थे। If you could use your eyes, अगर तुम अपनी आँखें प्रयोग कर पाते, you would have, I would have said, तो मैं ये कहता, that you had done this work by all by yourself, कि ये सारा काम, लियास की हत्या का सारा काम तुमने खुद किया था। अब क्योंकि तुम अंधे हो तो मैं ये तो नहीं कह सकता कि तुमने अपनी आँखों से मा-, तुमने अपने हाथ से मारा था लियास को, लेकिन लियास को मरवाने में तुम्हारा हाथ जरूर था, ये मैं कह सकता हूँ।
अब टीआरसीआस को भी गुस्सा आ रहा है। अब देखिए, is that so? अच्छा तो ऐसी बात है। Then I would ask you to stand by the very words. अब मैं तुमसे कहता हूँ, झेलो उन शब्दों को, अपने आप को पत्थर बना लो, खड़े रहो यहाँ पर और झेलो उन शब्दों को। The very words which you yourself proclaimed, वो अल्फाज, वो शब्द जो तुमने खुद घोषणा की थी, यानी जिस दंड की तुमने घोषणा की थी ना तुमने, एंड फ्रॉम now on, और आज के बाद, not speak to these man, इन लोगों से तुम बात मत करना, और मी, या मुझसे भी बात मत करना, क्योंकि अभी अभी उसने घोषणा की थी कि जो हत्यारा है उससे कोई बात नहीं करेगा, कोई रिलेशन नहीं रखेगा। तो आज के बाद ना तुम इन लोगों से बात करना, ना मुझसे बात करना। फॉर, क्योंकि the accursed पॉल्यूटर, वो शापित पॉल्यूटर, वो शापित धब्बा, वो शापित हत्यारा, वो शापित अपराधी ऑफ this land, इस धरती का, इस देश का, इस राज्य का, is you, तुम ही हो। इडिपस, अब इस पर तो जैसे बिजलियां टूट पड़ी। You dare to utter shameful words like this? तुम्हारी हिम्मत हुई ऐसे बेइज्जती से भरे हुए अल्फाज बोलने की? Do you think you can get away with this? क्या तुम सोचते हो कि इसके साथ तुम यहाँ से निकल जाओगे? ऐसा बोलकर मेरे बारे में तुम यहाँ से बाहर निकल जाओगे? तुम्हारा, तुम ये सोचते हो? Tiresias, I am getting away with it, मैं ये कहकर जा रहा हूँ। The truth within me makes me strong, मेरे अंदर की सच्चाई मुझे मजबूत बना रही है, मुझे ताकत दे रही है। Oedipus, who taught you this? किसने सिखाया तुमको ये सब? किसने पढ़ाया तुमको ये सब? किसने कहा तुमसे ये सब बोलने के लिए? It could not have been your craft, ये तुम्हारी कला तो नहीं हो सकती। ये जो कुछ तुम बोल रहे हो ये तुम्हारे अल्फाज नहीं हो सकते, तुम्हारी आर्ट नहीं हो सकती ये। टियर्सियास, you did, तुमने सिखाया मुझे। I did not want to speak, मैं तो बोलना ही नहीं चाहता था। बट you incited मी, लेकिन तुमने मुझे भड़काया। Oedipus, what do you mean? तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? स्पीक it again, फिर से बोलो। सो I can understand, ताकि मैं समझ सकूं। यू, तुम्हारी बात को मोर प्रिसाइजली, ज्यादा सटीक तरीके से, ज्यादा अच्छे तरीके से। Tiresias, did you not grasp, क्या तुम नहीं समझे my words, मेरे अल्फाजों को? बिफोर, पहले, पहले मैंने बोला तो समझे नहीं क्या?
और आर you trying, या फिर तुम कोशिश कर रहे हो टू टेस्ट मी, मेरा इम्तिहान लेने की, विद योर क्वेश्चन, अपने सवाल से। Oedipus, I did not fully understand, मैं पूरी तरीके से नहीं समझा, योर वर्ड्स, तुम्हारे अल्फाजों को। टेल मी अगेन, जरा मुझे फिर से बताओ। टीयरसियास, आई से, मैं कह रहा हूं, दैट यू योरसेल्फ, कि तुम खुद ही आर हो द मैन, वो इंसान, यू आर लुकिंग फॉर, जिसकी तुम तलाश कर रहे हो, वो बंदा तुम खुद ही हो भाई। Oedipus, that's twice you have stated that disgraceful lie, ये झूठ और ये गंदा झूठ, ये बेइज्जती से भरा हुआ झूठ तुम दो बार बोल चुके हो। समथिंग यू विल रिग्रेट, ये एक ऐसी चीज है जिस पर तुमको अफसोस होगा। Tiresias, shall I tell you more, क्या मैं तुमको कुछ और भी बताऊं? So you can grow even more enraged, जिससे कि तुम और ज्यादा नाराज हो सको। Oedipus, as much as you desire, जितना तुम बता सकते हो उतना बताओ, जितनी तुम्हारी इच्छा हो उतना बताओ। इट विल बी यूजलेस, वो सब कुछ बेकार होगा, है ना। इडिपस को लग रहा है उसने तो कुछ किया ही नहीं है, तो ये झूठ बोल रहा है, तो तुम जितना बताना है उतना बताओ। टियरसियास, अब देखिए और बोल रहा है, आई से दैट, मैं ये कह रहा हूं कि विद योर डियरेस्ट फैमिली, अपने ज्यादा, सबसे ज्यादा प्यारे परिवार के साथ, अननोन टू यू, तुम्हें पता ही नहीं है, you are living in disgrace, तुम बड़ी नीचता के साथ रह रहे हो, बड़ी निकृष्टता के साथ रह रहे हो। यू हैव नो आइडिया, तुम्हें तो कुछ ख्याल ही नहीं है, हाउ बैड थिंग्स आर, कि चीजें कितनी बुरी हैं, कितनी गिरी हुई, कितनी नीच हरकतें तुमने की हैं, कितना नीच तरीके की दशाएं हैं, कंडीशंस हैं, सर्कमस्टांसेस हैं, परिस्थितियां हैं जिनमें तुम रह रहे हो। Oedipus, do you really think you can just speak out, say things like that and like this and still remain unpunished? Do you really think, क्या तुम वास्तव में सोचते हो, you can just speak out, कि तुम बोल सकते हो, Say things like this, ऐसी बातें अपने मुंह से कह सकते हो, एंड स्टिल रिमेन अनपनिश्ड, और बिना किसी सजा के रह लोगे, तुम्हें इसकी सजा नहीं मिलेगी, क्या तुम ऐसा सोचते हो? टियरसियास, यस I can, हाँ मैं ऐसा सोच सकता हूँ। If the truth has any strength, अगर सच्चाई में कोई ताकत है तो मैं ऐसा बोलूंगा भी और इसकी सजा भी मुझे नहीं मिलेगी। इडिपस, it does, हाँ सच में ताकत है। It does का मतलब क्या हुआ? सच में ताकत है, बट not for you, लेकिन तुम्हारे लिए नहीं। Truth is not in you, सच तुम्हारे अंदर है ही नहीं। For your ears, your mind, your eyes are blind, क्योंकि तुम्हारे कान, तुम्हारा दिमाग, तुम्हारी आंखें सब अंधे हैं। ना तुम सुन सकते हो, ना तुम देख सकते हो, ना तुम सोच सकते हो। सिर्फ तुम्हारी आंखें ही अंधी नहीं है, तुम पूरे के पूरे अंधे हो। Tiresias, you are a wretched fool to use harsh words which all men soon enough will use to curse you. तुम एक बेवकूफ बेचारे बंदे हो। रैचेड माने दुष्ट भी होता है, बेचारा भी होता है, तो तुम एक बेवकूफ दुष्ट हो ये भी कह सकते हो। तुम एक बेवकूफ दुष्ट इंसान हो। टू यूज हार्श वर्ड्स, जो इतने कठोर शब्द प्रयोग कर रहे हो, विच जो कि ऐसे ही कठोर शब्द, ऑल मैन सारे लोग, सून एनफ बहुत जल्दी, will use प्रयोग करेंगे, टू कर्स you तुम्हें श्राप देने के लिए, तुम्हें गालियां देने के लिए ऐसे ही कठोर शब्द अल्फाज यूज किए जाएंगे, प्रयोग किए जाएंगे तुम्हारी खातिर। कुछ ही दिन रुक जाओ। इडिपस क्या कह रहा है? You live in endless darkness of the night. You live तुम रहते हो, इन एंडलेस कभी न खत्म होने वाले, डार्कनेस अंधेरे में, ऑफ the night रात के। So you can never injure me और एनी मैन। सो इसलिए you can never इंजर तुम कभी चोट नहीं पहुंचा सकते, मी और एनी मैन ना मुझको ना किसी और बंदे को। Who can glimpse daylight, जो दिन की रोशनी देख सकते हैं, मैं देख सकता हूं, दूसरे बंदे देख सकते हैं, तुम तो अंधे हो, तुम हमको कोई चोट नहीं पहुंचा सकते। Tiresias, it is not your fate to fall because of me. ये तुम्हारा भाग्य नहीं है, तुम्हारा नसीब नहीं है कि तुम मेरी वजह से गिरो। To fall because of me यानी तुम्हारा जो नाश हो, तुम्हारा जो पतन हो मेरी वजह से हो, ऐसा तुम्हारा नसीब नहीं है। Lord Apollo will make that happen. ईश्वर देवता अपोलो खुद ऐसा करेगा। He will be enough, वो अकेला ही काफी होगा। Oedipus, Is this something Creon has devised? क्या ये कुछ ऐसी चीज है जो क्रियोन ने निर्धारित की है? यानी वो इडिपस अब सोच रहा है कि क्रियोन और टियरसियास का ये षड्यंत्र है। अब इडिपस के यहाँ आने से पहले राज किसका था? क्रियोन का था। अब इडिपस को ऐसा लग रहा है कि क्रियोन ने ही लियास को मरवाया है राजा बनने के लिए। ऐसा होता रहता है, है ना, साले के लिए जीजा को मरवाना, जीजा के लिए साले को मरवाना कोई बड़ी बात नहीं है। तो हो सकता है कि अपने जीजा को मरवाया हो क्रियोन ने यहाँ थीब्स का राजा बनने के लिए और टियरसियास इसमें शामिल हो। तो वो कह रहा है is this something Creon has devised, क्या ये षड्यंत्र क्रियोन का रचा हुआ है? और इज इट योर इन्वेंशन, या फिर जो तुम कुछ कह रहे हो ये तुम्हारी ही इन्वेंशन है, यानी मेरे ऊपर जो दोष लगा रहे हो कि मैंने सब कुछ किया है, हत्यारा मैं हूं, ये तुम्हारा आविष्कार है, ये तुम्हारी खोज है, या फिर क्रियोन ने कहा है तुमसे ऐसा कहने के लिए? Tiresias, Creon is no threat, Creon तो कोई थ्रेट है ही नहीं, क्रियोन तो कोई खतरा है ही नहीं। You have made this trouble on your own, ये खतरा तो तुमने खुद के लिए खुद पैदा किया है। Oedipus, O wealth and ruling power, skill after skill, surpassing all in life's rich rivalries, how much envy you must carry with you. If for this kingly office which the city gave me, for I did not seek it out, Creon, my old trusted family friend. काफ़ी लंबा सेंटेंस है, फिर हमें वही एक एक लाइन का ही करना पड़ेगा। O wealth and ruling power, अरे दौलत और रूलिंग पावर, ये जो फिगर ऑफ स्पीच है इसको हम एपोस्ट्रोफी कहते हैं कि जो दौलत है और जो रूलिंग पावर है उनसे डायरेक्टली बात कर रहा है, यानी सत्ता की खातिर, धन की खातिर, ए धन ए सत्ता, तुम्हारी खातिर क्या क्या नहीं होता है इस दुनिया में, ऐसा वो कह रहा है। स्किल आफ्टर स्किल, यानी एक चतुराई के बाद दूसरी चतुराई, एक चालाकी दूसरी चालाकी, यानी ट्रिक्स, चालाकियां, चालें चली जाती हैं तुम्हारी खातिर। सरपासिंग ऑल, यानी एक से बढ़कर एक। इन लाइफ्स रिच राइवलरीज, यानी इस जिंदगी की जो बड़ी बड़ी राइवलरीज हैं, राइवलरी प्रतिद्वंदता होती है, मैं राजा बनूंगा कि मैं राजा बनूंगा, ये राइवलरी होती है। तो इस जीवन में जो प्रतिद्वंदताएं हैं सत्ता को हासिल करने के लिए, दौलत को हासिल करने के लिए, हाउ मच एनवी, कितनी ज़्यादा एनवी, कितनी ज़्यादा ईर्ष्या you must carry with you, तुम्हारे अंदर है, यानी तुम्हारी वजह से कितनी ईर्ष्या लोगों में होती है तुम्हें हासिल करने के लिए। If This for this kingly office अगर इस राज सिंहासन के लिए which the city gave me जो कि इस शहर ने मुझे दिया था for I did not seek it out क्योंकि मैंने तो इसको नहीं खोजा था, मैंने तो इसको नहीं चाहा था राज को। Creon my old trusted family friend मेरा पुराना विश्वास पात्र, मेरा परिवार का सदस्य, मेरा दोस्त है सीक्रेटली कंस्पायर्ड अगर उसने रहस्यमयी तरीके से छुप कर कंस्पायर्ड माने ये षड्यंत्र रचा है टू ओवरथ्रो मी मुझे सिंहासन से उतारने के लिए and paid off a double dealing quack paid off रिश्वत दी है अ डबल डीलिंग क्वैक यानी दोनों तरफ जो डबल डीलर होता है वो इधर की भी उधर की दोनों तरफ की बजाता है, दो मुहा होता है। तो इस डबल डीलिंग क्वैक को इस आ, मतलब जो आ, होते हैं ना जिनके नाटकीय ओझा होते हैं जो जिनको आता जाता कुछ नहीं है कोई नॉलेज नहीं होती सिर्फ दिखावा करते हैं वो क्वैक कहलाते हैं। तो इसको अगर रिश्वत दी है लाइक this इस तरीके से अ क्राफ्टी बोगस प्रीस्ट ये क्राफ्टी चालाक बोगस माने नकली प्रीस्ट पुजारी who can only see his own advantage जो केवल अपना ही फायदा देख सकता है इस तरीके का जो पुजारी होते हैं who in his special art जो अपनी खास कला से is absolutely blind पूरी तरीके से अंधा है। कम ऑन आओ टेल मी मुझे बताओ how you have ever given evidence of your wise prophecy कि क्या, कैसे तुमने अपनी ये बुद्धिमानी से भरी हुई जो भविष्यवाणी है, क्या कभी उसका तुमने कोई प्रमाण दिया है? यानी मुझे बताओ कि कब कब तुमने भविष्यवाणी की है ऐसी बुद्धिमानी से भरी हुई, कब कब ये प्रमाणित होता है, एविडेंस प्रूफ दो इसका कि कब तुमने की है। यानी तुम्हारे अंदर अगर बुद्धिमानी है तो इसका प्रूफ दो कि तुम जो बोलते हो वो सच बोलते हो। When the sphinx, जब वो स्फिंक्स यहाँ रहा करती थी, that singing बिच, वो गाती हुई कुतिया, हालाँकि वो उसका मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बताया, वो शेरनी का शरीर था शेर का, और जो उसका सिर था औरत का था, पंख थे उसके। तो वॉज here, जब वो स्फिंक्स यहाँ थी, you said nothing, तो तब तो तुमने कुछ नहीं बोला, to set the people free, लोगों को आजाद करने के लिए, यानी अगर तुम इतने ही बुद्धिमान थे तो तब बोलते ना। Why not, क्यों नहीं बोले तुम? Her riddle was not something the first man to stroll along could solve, उसकी पहेली ऐसी नहीं थी कि कोई भी टहलता हुआ आदमी, जो पहला चलता हुआ आदमी आए वो उसको सॉल्व कर दे। अ प्रॉफिट वॉज रिक्वायर्ड, उसकी पहेली को हल करने के लिए एक प्रॉफिट की जरूरत थी।
आ, तो तब तुम क्यों नहीं बोले? And there the people saw your knowledge was no use, और उस वक्त लोगों ने देखा कि तुम्हारा जो ज्ञान था वो किसी काम का नहीं था। Nothing from birds और picked up from the gods, कुछ भी तुमने चिड़ियों की जो चहचहाट है उससे भी कुछ नहीं तुमने पता लगाया, ना देवताओं से तुमने कुछ पूछा, आ, कोई भी तुमने नॉलेज नहीं दी। बट then I केम, लेकिन तब मैं आया, तुम तो उस पहेली को हल नहीं कर पाए, तब मैं आया। इडिपस, मैं इडिपस, हु न्यू नथिंग, जिसको इस बारे में कुछ नहीं पता था। Yet I finished her off, लेकिन फिर भी मैंने उसको ख़त्म किया। यूजिंग माई विट्स, अपनी बुद्धिमानी, अपनी अक्ल को मैंने प्रयोग किया, अपना दिमाग यूज किया। Rather than relying on birds, बजाय चिड़ियों के ऊपर निर्भर रहने के मैंने अपने दिमाग से उसको ख़त्म किया। That's the man you want to overthrow, वही इंसान हूँ मैं जिसको तुम गद्दी से हटाना चाहते हो। होपिंग, उम्मीद करते हुए, नो डाउट, निस्संदेह, to stand up there with Creon, कि तुम इस गद्दी पर क्रियोन के साथ यहाँ खड़े होगे। वंस ही is king, एक बार जैसे ही वो राजा बनता है। बट I think, लेकिन मुझे लगता है, यू एंड योर कॉन्स्पिरेटर, तुम और तुम्हारे साथ, तुम्हारे साथ का जो षड्यंत्रकारी है, इन दिस, इसमें, विल रिग्रेट, अफसोस करोगे, trying to drive me from the state, जब तुम कोशिश करोगे मुझको इस राज्य से भगाने की, आ, तो उसमें तुम अफसोस करोगे। If you did not look so old, अगर तुम इतने बूढ़े नहीं दिखते, यू वुड फाइंड आउट, तो तुम, तुम्हें पता चलता, the punishment your arrogance deserves, कि जो तुम्हारा एरोगेंस है, जो तुम्हारा घमंड है, उसको कैसी सजा मिलनी चाहिए, किस सजा के लायक है वो, क्या सजा डिजर्व करता है, तुमको मैं बताता अगर तुम इतने बूढ़े नहीं होते। Chorus leader, to us this sounds as if Tiresias has spoken in anger. अब कोरस लीडर उन दोनों के बीच में बीच बचाव करने की कोशिश कर रहा है, तो वो कहता है टू अस, हमको ऐसा लगता है, it sounds as if, जैसे कि Tiresias has spoken in anger, कि टियरसियास ने गुस्से में ऐसा बोल दिया है। And Oedipus you have done so too, और इडिपस तुमने भी ऐसा गुस्से में ही किया है। That isn't what we need, अब इस वक्त हमें एक दूसरे के गुस्से की जरूरत नहीं है। Instead we should be looking into this, बजाय इसके हमको इस मामले को देखना चाहिए। How can we best act on the God's decree, कि हम लोग, अ, जो देवता ने हमें आदेश दिया है उसमें हम सबसे अच्छे तरीके से कैसे काम कर सकते हैं। तो, अ, टियरसियास क्या कहता है, यू मे बी किंग, तुम राजा हो सकते हो, but I do have the right, लेकिन मुझे हक है टू आंसर यू, तुम्हें जवाब देने का, and I control that right, और ये हक मेरे पास है।
For I am not your slave, क्योंकि मैं तुम्हारा गुलाम नहीं हूँ। I serve Apollo, मैं अपोलो की सेवा करता हूँ। And thus will never stand with Creon, और इस प्रकार मैं क्रियोन के साथ कभी खड़ा नहीं होऊँगा। Signed up as his man, उसका आदमी बनकर। So I say this to you, इसलिए मैं तुमसे ये कह रहा हूँ, since you have chosen to insult my blindness, क्योंकि तुमने मेरी अंधेपन की बेइज्जती करने को चुना है, तुमने मेरे अंधेपन की बेइज्जती की है। You have your eyesight, तुम्हारे पास तो अपनी आँखें हैं, and you do not see, और तो भी तुमको नहीं दिख रहा है। How miserable you are, कितने बेकार, कितने कष्ट में तुम हो। और वेयर you live, और कहाँ तुम रह रहे हो। और who it is you share your household, और वो कौन है जिसके साथ तुम अपना घर बांट रहे हो, अपना बिस्तर बांट रहे हो, वो कौन है जिसके साथ तुम रह रहे हो। Do you know the family you come from, क्या तुम जानते हो कि तुम किस परिवार का हिस्सा हो, किस परिवार से आए हो। Without your knowledge you have turned into the enemy of your own relatives, और बिना किसी जानकारी के तुम अपने ही रिश्तेदारों के, अपने परिवारजनों के खुद ही दुश्मन बन गए हो। Those in the world below, उन उन रिश्तेदारों के भी जो इन द वर्ल्ड बिलो, जो नीचे के संसार में हैं, यानी जो मर चुके हैं। एंड those up here, और जो इस संसार में हैं यानी धरती पर हैं, उन सब के तुम दुश्मन बन गए हो। एंड द ड्रेडफुल स्कर्ज, और वो जो भयानक दंड, of that two edged curse, वो जो दुधारी तलवार है जो तुमने श्राप दिया है, ऑफ फादर एंड मदर, माता का और पिता का, will one day drive you, एक दिन तुमको निकाल देगा, फ्रॉम this land, इस धरती से, इन एग्जाइल, वनवास देकर तुम्हें देश निकाला मिलेगा इसके लिए। दोज आइज ऑफ योर्स, वो तुम्हारी आँखें, which now can see so clearly, जिनसे अब इतना स्पष्ट दिखाई देता है, साफ दिखाई देता है, will be dark, वो तुम्हारी आँखें अंधी हो जाएँगी। What harbour will not echo with your cries, वो कौन सा हार्बर होगा, यानी वो कौन सी गुफा होगी, कौन सी जगह होगी, will not eco, जो नहीं गूंजेगी, विद your cries, तुम्हारी चीखों से, चारों ओर तुम्हारी चीखें गूंजेंगी। Where on Cithaeron will they not soon be heard, और सिथारोन पर वो तुम्हारी चीखें सुनी जाएँगी। ये जो सिथारोन है एक माउंटेन रेंज है थीब्स के पश्चिम में। Once you have learn the truth, एक बार जब तुम्हें सच्चाई पता चल जाएगी, अबाउट द वेडिंग, उस शादी के बारे में, बाय विच, जिसके द्वारा, you sailed, you sailed into this royal house, तुम इस घर में चलकर आए। अ लवली वॉयज, वो एक बड़ी प्यारी यात्रा थी। But the harbour is doomed, लेकिन ये जो बंदरगाह है ये डूम्ड है, ये शापित है, ये अंधेरे में है, ये बर्बादी के कगार पर है। You have no notion, तुम्हारा, तुम्हें तो कोई ख्याल ही नहीं है, ऑफ the quantity, उस मात्रा की, उस तादाद की, ऑफ ट्रबल्स, उन परेशानियों की, which will render you and your own children equals, जिससे कि तुम और तुम्हारे बच्चे बराबर हो जाएंगे। सो गो ऑन, इसलिए तुम आगे बढ़ो। कीप इंसल्टिंग क्रियोन, क्रियोन की बेइज्जती करते रहो, एंड my prophecies, और मेरी भविष्यवाणियों की बेइज्जती करते रहो। For among all living mortals, क्योंकि जितने भी जीवित इंसान हैं, nobody will be destroyed, कोई भी बर्बाद नहीं होगा, मोर रेचेडली, ज़्यादा बुरे तरीके से, then you, तुमसे, यानी तुम इतने ज़्यादा बुरे तरीके से बर्बाद होगे जितना कोई इंसान कभी नहीं हुआ होगा, ना कभी होगा। Oedipus, must I tolerate this insolence from him? क्या मुझे बर्दाश्त करनी चाहिए ये बदतमीजी इस आदमी की? गेट आउट, निकल बाहर। And may the plague get rid of you, और ये जो प्लेग फैला हुआ है ये तुमसे छुटकारा दिला दे इस दुनिया को, मतलब तुम इसमें मर जाओ इस प्लेग से। ऑफ विद you, भागो यहाँ से। Now turn your back and go, अब घुमाओ अपनी पीठ और जाओ यहाँ से। And don't come back here to my home again, और मेरे घर यहाँ कभी वापस मत आना। Tiresias, I would not have come, मैं तो बिल्कुल नहीं आता, बट you summoned मी, लेकिन तुम्ही ने मुझे बुलाया था। Oedipus, I did not know, मुझे मालूम नहीं था, you would speak so stupidly, कि तुम इतनी बेवकूफ़ी से बात करोगे। If I had, अगर मुझे मालूम होता, you would have waited a long time before I called you here, तो तुम लंबे समय तक इंतजार करते इससे पहले कि मैं तुम्हें यहाँ बुलाता। Tiresias, I was born like this, मैं इसी तरीके से पैदा हुआ था। I think I am a fool, but to your parents, the ones who made you, I was wise enough. You think I am a fool, तुमको लगता है कि मैं बेवकूफ़ हूँ, बट टू your parents, लेकिन तुम्हारे माता पिता के लिए, the ones who made you, वो माता पिता जिन्होंने तुम्हें जन्म दिया, I was wise enough, मैं उनके लिए बहुत बुद्धिमानी से भरा हुआ था, यानी वो मुझे बुद्धिमान मानते थे। एडिपस, वेट, रुको, my parents, मेरे माता पिता, who was my father, कौन था मेरा पिता? Tiresias, this day will reveal, आज का दिन ये बता देगा, that and इस बात को, एंड डिस्ट्रॉय you, और आज का दिन तुम्हें बर्बाद भी कर देगा। आज तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम्हारा पिता कौन था और आज का दिन तुम्हें बर्बाद भी कर देगा। Oedipus, everything you speak is all so cryptic, हर बात जो तुम बोलते हो इतनी रहस्यमयी होती है, लाइक अ रिडल, एक पहेली की तरह, मतलब तुम साफ साफ शब्दों में नहीं बोल सकते क्या? Tiresias, well in solving riddles are you not the best there is? अच्छा, तो पहेलियां हल करने में क्या तुम सबसे अच्छे नहीं हो? यानी तुमने स्फिंक्स की पहेली हल कर दी भाई, तुम तो पहेलियां हल करने में माहिर हो ना, तो सॉल्व कर लो इस रिडल को भी।
Oedipus, mock my excellence, अच्छा मेरी चतुराई का, मेरी कला का मजाक बना रहे हो, मेरे अंदर जो कैपेबिलिटी है रिडल्स को हल करने की, पहेलियों को, उसका तुम मजाक बना रहे हो। But you will find out I am truly great, लेकिन तुम एक, तुम्हें पता चलेगा कि मैं सचमुच में महान हूँ। Tiresias, that success of yours has been your ruin, ये ही तो तुम्हारी जो सफलता थी, यही तो तुम्हारे पतन का कारण बनी है, इसी से तो तुम्हारा विनाश हुआ है, यानी तुम्हारी जो पहेलियाँ हल करने की ताकत है यही तो तुम्हारे विनाश का कारण बनी ना, अ, क्योंकि ना तो ये स्फिंक्स की पहेली को हल कर पाता और ना ही, अ, थीब्स के अंदर आ पाता, तो इसके विनाश का कारण तो ये इसकी यही सक्सेस है, सफलता है। Oedipus, I do not care, मैं परवाह नहीं करता। If I have saved the city, अगर मैंने शहर को बचा लिया है। Tiresias, I will go now, अब मैं जा रहा हूँ। बॉय लीड मी अवे, लड़के मुझे जरा ले चलो। इडिपस, यस, हाँ। Let him guide you back, उस लड़के को ले जाने दो, तुम्हें वो ले जाएगा वापस। You are in the way, तुम रास्ते में हो। If you say you will provoke me, once you are gone you won't annoy me further, यानी, uh, अगर तुम बोलते रहोगे, if you stay, अगर तुम ठहरे रहोगे, you will provoke मी, तो तुम मुझे उकसाते रहोगे, कुछ ना कुछ ऐसा बोलते रहोगे कि मुझे गुस्सा आएगा, और एक बार जब तुम चले जाओगे तो फिर तुम मुझे और गुस्सा नहीं दिला पाओगे। टियरसियास, I am going, मैं तो जा रहा हूँ, but first I shall tell you, लेकिन पहले मैं तुम्हें बताऊँगा, वाई आई केम, मैं क्यों आया था। I do not fear the face of your displeasure, तुम्हारे अप्रसन्नता से मैं नहीं डरता। There is no way you can destroy me, कोई तरीका नहीं है तुम्हारे पास जिससे तुम मुझे बर्बाद कर सको। I tell you, मैं तुम्हें बता रहा हूँ, the man, वो इंसान, you have been seeking all this time, जो तुम इतने लंबे समय से खोज रहे हो जिस इंसान को, वाइल प्रोक्लेमिंग थ्रेट्स, और जिसके लिए तुम धमकियाँ दे रहे हो, श्राप दे रहे हो, एंड इश्यूइंग ऑर्डर्स, और, अ, ऑर्डर्स इश्यू कर रहे हो, यानी आज्ञाएँ दे रहे हो, about the one who murdered Laius, उस आदमी के बारे में जिसने लियास की हत्या की थी। That man is here, वो इंसान यहीं पर है। अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स, रिपोर्ट्स के अनुसार, he is a stranger who lives here in Thebes, वो एक अजनबी है जो कि थीब्स में रहता है। तो टियरसियास का कहने का मतलब है कि वो तुम अजनबी हो, तुम बाहर से आए हो और तुम थीब्स में रह रहे हो। तो, अ, रिपोर्ट्स ये कहती है कि अजनबी है और थीब्स में रह रहा है। But he will prove to be a native Theban, लेकिन बाद में ये साबित होगा कि वो जो इंसान है वो थीब्स का नेटिव है, यानी थीब्स में ही पैदा हुआ था, क्योंकि इडिपस थीब्स का, अ, ही, थीब्स में ही पैदा हुआ था। इसकी पूरी कहानी अभी, अ, आगे आगे खुलती जाएगी। वैसे मैं आपको अभी बता सकती हूँ सारी कहानी, लेकिन आपका सस्पेंस खत्म हो जाएगा, तो इसलिए मैं नहीं बता रही।
आ, तो अब बाद में ये प्रूव होगा कि वो नेटिव थीबन है, यानी बाहर से आया हुआ व्यक्ति नहीं है बल्कि थीब्स में ही पैदा हुआ था, इसलिए नेटिव थीबन है। From that change he will derive no pleasure, और इस परिवर्तन से कि वो नेटिव थीबन है, बाहर का आदमी नहीं है, इस चेंज से he will derive no pleasure, उसको कोई खुशी नहीं मिलेगी। He will be blind, वो अंधा हो जाएगा। Although now he now can see, हालाँकि इस वक्त वो देख सकता है। He will be a poor, वो एक गरीब हो जाएगा। Although he now is rich, हालाँकि वो इस वक्त बहुत अमीर है। He will set off for a foreign country, फिर वो यहाँ से दूसरे देश में चला जाएगा, विदेश में चला जाएगा। ग्रोपिंग, ढूंढते हुए, the ground, जमीन को, बिफोर हिम, अपने सामने की, विद अ स्टिक, छड़ी से, यानी अभी देख सकता है और जब अंधा हो जाएगा तो उसके हाथ में स्टिक होगी, छड़ी होगी, और उस छड़ी से अपना रास्ता टटोलता हुआ वो इस देश से निकल जाएगा। And he will turn out, और वो निकलेगा, टू बी द ब्रदर, भाई, ऑफ द चिल्ड्रन, उन बच्चों का, इन हिज हाउस, जो उसके घर में है, यानी उसके घर में जो बच्चे हैं उन्हीं बच्चों का वो भाई निकलेगा। Their father to, उनका पिता भी निकलेगा। बोथ एट वंस, दोनों एक साथ। एंड द हस्बैंड, और वो पति भी निकलेगा। एंड द सन, और बेटा भी निकलेगा। ऑफ द वेरी वुमन, उसी औरत का, who gave birth to him, जिसने उसे जन्म दिया था। He sowed the same womb as his father and murdered him. उसने उसी गर्भ को बोया जो उसके पिता ने बोया था और फिर उस पिता की हत्या कर दी। गो इन, जाओ अंदर, एंड थिंक ऑन दिस, और इसके बारे में सोचो। इफ यू डिस्कवर, और अगर तुम्हें पता चले, I have spoken falsely, कि मैंने झूठ बोला है, you can say, तो तुम कह सकते हो, आई लैक ऑल स्किल, कि मेरे अंदर कोई स्किल नहीं है, कोई क्षमता नहीं है इन प्रोफेसी, भविष्यवाणी करने की। तो जितनी बातें मैंने अभी बोली हैं, अगर ये सब झूठ निकलें तो तुम कह देना कि मैं कोई भविष्यवाणी करने वाला नहीं हूँ, मैं कोई भविष्यवक्ता नहीं हूँ। तो एक तरीके से वो आपको बता गया इस डायलॉग्स, ये जो अभी स्टेटमेंट इसने दिया है, इसके डायलॉग से आपको पता चल गया होगा कि माजरा क्या है। इडिपस अपने ही बच्चों का भाई निकलेगा और अपनी ही माँ का पति निकलेगा और अपने पिता का हत्यारा निकलेगा। ओ हो हो, आ, क्या मतलब इतना जघन्य अपराध, इतनी जघन्य बात, इतनी हेटफुल भयानक बात, आ, ये चीज़ तो किसी के साथ हुई नहीं होगी दुनिया में, और ईश्वर करे कभी किसी के साथ ना हो, हमारे दिल से यही निकलता है। तो ये यहाँ पर ख़त्म हुआ ये दृश्य। और exit Tiresias led off by the boy, यहाँ से टियरसियास निकलता है, उसका जो लड़का है वो उसको लेकर जाता है। Oedipus turns and goes back into the place palace, Oedipus वापस मुड़ता है और अपने महल में चला जाता है। तो ये यहाँ पर फ़र्स्ट एपिसोड ख़त्म होता है।
अगर मैंने आपको बताया था कि जो ब्रैकेट में लाइंस दे रखी हैं ये ग्रीक टेक्स्ट की लाइंस हैं, तो ग्रीक टेक्स्ट के अनुसार ये 460 लाइंस यहाँ तक हो गई और इंग्लिश टेक्स्ट के अनुसार ये 560 लाइंस यहाँ पर हो गई। 200 लाइंस का फ़र्क आ गया देखिए यहाँ तक आते आते। और जहाँ हमारा ड्रामा ख़त्म होगा वहाँ ग्रीक टेक्स्ट के अनुसार 1530 लाइंस होंगी और इंग्लिश टेक्स्ट के अनुसार 1810 लाइंस होंगी। ठीक है, तो इससे आगे हम अगले वीडियो में करेंगे। ये वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।